कि अच्छो वेरी वेल्कम टूल अफ्यू आईए सर चलते हैं आज के दिन के उपर करता है प्लस उसके साथ 234 ABC का इंट्रेस जोड़ता है प्लस उसके साथ प्लस वह माइनस करता है टीडीएस टीचेस का क्रेडिट प्लस वह जो टाक्स या इंट्रस उसने 191 subsection 2 के अंदर में पे किया था वो भी वो माइनस कर देगा और आपका फाइनल अमाउंट पेबल निकालेगा और इसे क्या करेगा पे कर देगा और अगर आपने self-assessment tax पे किया है department इसे कैसे अट्जस करेगा फर्स वो fees के अगेंस में 143 subsection 1 मैंने आपको बूला था माले का आज घर से पढ़के आना है पूरी उम्मीद है कि आप नहीं पढ़के आयोंगे इसलिए मैं revise भी करवा रहा हूं 143 subsection 1 summary assessment एक बार अससी ने अपना क्या कर लिया self-assessment tax pay कर दिया return कर दिया इसके बाद वो जाएगा summary assessment summary assessment shall be processed by the system whenever a return is filed under 139 or 142.1 it shall mandatorily be processed clause a it will be processed to compute your total income or loss by finding the arthematical error incorrectly or adjusting arthematical error incorrect claim disallowance of losses disallowance of deduction which is a return filed after the due date or disallowance of expenditure as mentioned in the audit report right और इसके बाद हम लोग ने से देखा था कि इसके बाद आपका interest tax and penalty if any will be computed फिर क्या किया जाए पेनल्टी नहीं पेनल्टी गलत बुला मैंने tax interest and fees will be computed इसके बाद क्या होगा इसके बाद क्या होगा बड़ा simple सी बात है आपका जो भी आपके नाम पे credit होगा चाहे है इन the form of advance tax tds tcs mad credit या self-assessment tax वो इसमें से minus किया जाएगा final amount payable और refundable निकाला जाएगा intimation generate होगा refund इफ है नहीं आ रहा होगा तो तुरंद refund देदिया जाएगा हाला कि अगर यह हो चाहे तो section 241 a के तहट क्या किया जा सकता है with prior approval of the CIT आपके refund को withhold कर सकता है intimation maximum किते time के लिए issue हो सकती है वन कब तक issue हो सकती है one year from the end of financial year in which return is filed yes or no अच्छा जी intimation के खिलाफ मेरे पास क्या-क्या remedies available है I can go to rectification answer is yes can I go to appeal answer is yes can I go to revision answer is no yes or no okay तो sir यहां तक के हम लोग ने पढ़ा था आगे कल कोई homework जिया था नहीं सर कोई homework नहीं था मैंने आपको topic बूला था कि हम homework देंगे पर मैं कोई homework आपको दे नहीं पाया था sir तो आज हम लोग आगे बढ़ते आज का section बड़े important आज के lecture बड़े important है तो possible होगा तो साथ-साथ में आप लोग ले ले लेना हम लोग कुछ history तो मैं आपको बताता ही रहता हूँ तो history आप लिख लीजा कीजे क्योंकि मैंने आपको बोला था history में जब भी बताऊंगा आप लिख लेंगे तो मुझे पूरी उम्मीद है कि आप साथ-साथ में जब भी मैं को अगर वो सोच रहा है कि assessment नहीं करना है अगर assessment ही नहीं करना तो आप ने जो दिया ने वह accept कर लिया मतलब काम खतम हो गया आप जो सुच रहा है वह सही चल रहा है कोई प्रबलम नहीं है अब आप चुपर कोई असेस्मेंट नहीं कोई इनकोईरी नहीं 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 आप एकड़म ट्रीन चिट पाके यहां से एस ओफ नाव बाहर निकल जाएंगे वरे वरे दूसरी बाद यहो मान लीजे कुछ वह असेसी है कुछ वह लोग है जिनके ओपर यहो चाता है असेस्मेंट करें अब जर सिर्फ सुमरी होता है कि income कितना है या profit कितना या expenditure कितना या पर उसको ऐसा शक हो सकता है आपने कोई ऐसे capital expenditures ते जिनको revenue Trust करके डाल दिया हो हो सकता है कुछ outta नहीं हो पर आप लोगोंने claim कर लिल Bacon कर लिए हो ऐसा हो सकता है na possible है तो यहों क्या करेगा दो چीजे करेगा CASS computer aided scrutiny software उसके सामने पहला एक ऐसी list रखेगा उसके jurisdiction में आने वाले लोग जो क्या करेंगे जिनने return नहीं बढ़ा होगा अब A.O क्या करेगा 14211 के तहत कुछ लोगों को बूलेगा चल बेटा return बर ले और दूसरा 14212 यह वो section है जो आपसे information collect करने की power रखता है 14212 एक ऐसा section है जो आपसे information collect करने की power रखता है तो अब हम चल रहे हैं another section के उपर 142 which is one of the very good power available with A.O यह पावर है 1421 यह 14212 यह एक पावर है A.O के पास आए इसे discuss करते हैं detail के अंदर में सबसे पहले section को दो पाट में divide कीज़े 14211 14212 यह दो पाट के अंदर में divide कीज़े और दोनों section बिल्कुल अलग अलग है दोनों section की बाते बिल्कुल अलग है सबसे पहले बात कर लेते है 142.1.1 की 142.1.1 आप से क्या करता है असेसी को बोलता है कि रिटरन बर AO दिमांड करता है असेसी से AO उसको नोटिस भीचता है नोटिस में क्या लिखावा होता है आई एम आपको प्राक्टिकल असपेक्ट बताता हूँ AO एक नोटिस बनाता है ये computer generated notice होती है बस उसका sign होता है notice होती है उसको बोला जाता है notice के अंदर में लिखा होता है कि आपको return बरना है notice time limit भी देता है कि return कब तक बरना है notice time limit भी देता है कि return आपको क्या करना है कब तक के बरना है सो एओ एक notice भीषता है सरसी को बोलता है चलो return भरो सर क्या reason लिखना ज़रूरी है कि वो notice क्यों दे रहा है देखिए 142.1.1 का अगर notice आजाए तो आप बिल्कुल ये समझ के चलने एओ ने आपका assessment open कर दिया है AO ने आपका assessment open कर दिया और इसलिए वो आपके return भरवाना चाह रहा है सर आपको कैसे पता कि AO ने assessment open कर ही दिया है reason ये है 142 को जब आप section को heading related देखेंगे तो वहाँ पर आपको देखेगा inquiry before assessment मतलब वो आपका assessment ले चुका है और अब आपकी सिर्फ क्या कर रहा है inquiry कर रहा है आप से return भरवाने की इच्छा रख रहा है क्या आप return भरो अब मुझे आपको क्या करना है detail में analyze करना है okay sir सिर्फ मुझे एक बात बात देगे मुझे एक बहुत छोटा सा doubt आया है क्या AO उन लोगों को भी notice दे सकता है जिनको return भरने का requirement ही नहीं suppose my income is 2,40,000 rupees yes or no my income is 2,40,000 rupees can I also receive a notice and if any I receive a notice whether I need to file return क्योंकि law के हिसाब से 139 के हिसाब से मुझे return भरने की ज़रत ही नहीं है तो क्या ऐसा हो सकता है कि AO मुझे भी notice दे दे और बोले कि चल return भर तेरी income basic exemption limits जारी है या नहीं जारी है पता नहीं या 139 के condition satisfy हो रहा है या नहीं पता नहीं क्या ऐसा हो सकता है कि मुझे भी notice आजाए क्या लगता है आपको मुझे बताइए सोचिए जरा पूछिए अपने आप से आप लोगों में से क्या उन लोगों को भी notice दिया जा सकता है जिनको लोग के साब से requirement ही नहीं है return भरने की and the answer is yes जब 142.11 का notice आता है 142.11 का notice आता है तो it is totally irrelevant कि आपके return filing requirement है या नहीं है notice आया मतलब आपको क्या करने का है simply return भरने का ही है सर कब तक के return भरेंगे जितने notice के अंदर में लिखा होगा अच्छा जी सर सर मैं बहुत basic बच्चों मैं बहुत average बच्चों मुझे एक बहुत deep question आया है मैंने बला ओके आगे बोल सर मुझे बताईए 142.11 का notice क्या return भरने की due date से पहले भी आ सकता है हो सकता है मार्च के अंदर में आपका year खतम होता है आपको एप्रिल के अंदर ही notice भी भीज़ देता है बोलता है चल return भर तो क्या ऐसा कोई notice due date से पहले भी आपके पास टपक सकता है हाँ यहाँ सोचने पर मजबूर करना होगा पड़ो तो हद कर दो वरना program रद कर दो क्योंकि एओ notice भीज रहा है तो एक सवाल हमारे सामने definitely खड़ा होगा कि क्या एओ due date से पहले भी भी भीज़ सकता है and the answer is no बिल्कुल नहीं भीज़ सकता है due date से पहले तो उसका moral obligation है किसका असेसी का due date से पहले return भर देना या on due date return भर देना यह एओ का moral obligation है notice भेद नहीं सकता एओ के पास power ही नहीं है उसको due date के बाद ही करना होगा point एक point दो कि notice आया तो mandatory return भरना है यहाँ तक क्या clear हुआ तो due date से पहले क्या वो कर सकता है answer is no बिल्कुल नहीं कर सकता है अब आते हैं दूसरी बात के उपर sir यह notice कितने सालों तक क्या आ सकता है I mean ऐसा कुछ तो calculation होगा न कि एक साल दो साल या assessment year में आएगा कब तक क्या आ सकता है क्योंकि AO को तो मान लीजे आज नहीं लग रहा है assessment करना अगले साल assessment करना है तो क्या वो तब भी यह notice आपको दे सकता है answer is yes sir क्या yes there is no time limit mentioned कि यह notice कब तक आ सकता है याने यह जो एक power है यह बहुत wide power है 142 का 142 में यह कहीं पे भी निखावा नहीं है कि maximum कितने time के अंदर में 142 1 का notice हो सकता है बट अगर मोटे मोटी तौर पे भी बात किया जाए तो maximum 6 assessment year एकदम practical experience से बोल रहा हूँ maximum 6 assessment year अब आप यह पूछेंगे कि sir maximum 6 assessment year ऐसा क्यों कहा आपने वो इसलिए because books of accounts जो maintain की जाती हो maximum 6 assessment year के लिए maintain की जाती है as per section 44 AA so what he can ask is maximum 6 assessment year यह 6 assessment year में इसलिए भी कह रहा हूँ क्योंकि जब मैं आपको 147 पढ़ा हूँगा तब आपको वहाँ पे maximum 6 years का criteria मिलेगा तो हाला कि act में ऐसा कुछ भी नहीं लिखा है कि maximum notice कब तक क्या आ सकती है अगर मैं deep down analysis करूँ तो मैं आपको clear cut बोल सकता हूँ maximum 6 assessment year तक के क्या आ सकता है 142 1 का notice आ सकता है माली इससे उपर नहीं आ सकता तो यहां तक के फटाफट recall करते है 142 1 के तहत 142 1 1 के तहत आपको क्या कर सकता है यह notice दे सकता है यह notice जोगी return filing के due date के बाद ही आ सकती है यह notice अगर आपके पास आई है तो आपको return भरना है चाहे आपके responsibility 139 1 के अंदर में बन रही हो या नहीं बन रही हो return कब तक के भरना है उत्ते time तक के भरना है जब तक के notice के अंदर में लिखा होगा तो उत्ने time तक के आपको क्या करना है return भरना है maximum कितने सालों के return इसके अंदर में भराए जा सकते है वो हर individual years के लिए आपको क्या आ सकता है notice आ सकता है जिस सालों के भी आपको बोला है कि इस सालों के आपको return भरना है तो उस सालों के आ सकते है ठीक है अच्छा जी सर तो एक बात और समझनी है सर मेरे को ये जो notice हम लोग दे रहे हैं क्या ये देना mandatory है I mean मान लिजे AO को अगर assessment करनी है और वो सोचता है कि assessi से return नहीं भरवाया जाए क्या वो directly best judgment assessment कर सकता है सवाल तो आता है न कि अब ये तो क्या हो रहे है कि AO ने AO चाहरा है return भरे अगर assessi ने return नहीं भरा या मान लिजे AO चाहरा है कि वो अब return नहीं भरे क्या फिर भी वो उसका assessment कर सकता है answer is yes और उस assessment को हम कहते है best judgment assessment 144 अगर 144 करना चाहरा है AO best judgment assessment करना चाहरा है तो फिर उस case में 142.1.1 का notice नहीं भी दिया तो भी चलेगा क्योंकि responsibility किसी थी असेसी की थी return file करने की वो return file नहीं करता तो A.O. के पास दो रास्ते हैं जरत चार्ट दिखेगा assessment का अगर return file नहीं किया तो ऐसे दो रास्ते दिख रहे एक रास्ता जा रहा है आपका 142.1.1 के त बिल्कुल उसके हक में बिल्कुल उसके power में कि वो direct 144 भी कर सकता है आपकी best judgment भी बना सकता है तो क्या सीका हम लोग ने हम लोग ने सीका अगर A.O. best judgment assessment करना चाहे 144 करना चाहे तो 142.1.1 का notice mandatory नहीं है और ये आपको MCQ बोल करके आ सकता है ये हुआ 142.1.1 की बात अब आते ह तो आपको इसको एक अलग नजरिये से देखना है don't compare it with 142.1.1 compare it with 142.1.2 142.1.2 ये सबसे बढ़ा power है A.O. के पास information collect करने का इस power के तहत A.O. क्या कर सकता है A.O. आपके पूरे document मंगा सकता है information मंगा सकता है bills invoices मंगा सकता है आपके asset and liabilities details भी मंगा सकता है तो ये section idly wide power देता है A.O. को आपकी information बुलाने का 142.1.2 के तहट जो information बुलाई जाएगी क्या use है इसका audit वो आपका पूरा का पूरा return को audit करेगा through information collected under 142.1.2 information अच्छा दूसर सर कितने सालों की information मंगा ही जा सकती है इसके अंदर में सर maximum 3 previous year के आप से detail मंगा ही जा सकती है मतलब आपको अगर information लेनी भी है तो only 3 previous year तक का maximum information ये मंगा सकता है अच्छा जी सर सर क्या off balance sheet asset and liabilities की भी detail मंगा ही जा सकती है off balance sheet मतलब personal asset obviously बात है तो क्या personal asset and personal liabilities की भी detail मंगा ही जा सकती है answer is yes ये investigation करने का part चालू हो गया अब आपका तो अब वो आपके personal detail भी मंगा सकता है including the assets and liabilities प्रभू including the assets and liabilities में मंगा ही जा सकता है पर इसके लिए जेसी का approval लगता है joint commissioner का क्या लगता है approval लगता है अच्छा जी सर बिलकुल ठीक है सर 14212 के तहट आप बोल रहे हैं कि information मंगा ही जा सकती है बिलकुल मंगा ही जा सकती है लेकिन मैं आप आपको एक और practical aspect बताता हूँ जो आपकी किताबों में नहीं लिखा होता नहीं लिखा है उसके अंदर में पट मैं आपको एक ऐसा practical aspect बताऊंगो और मैं कितना भी चाहूँ यार वो निकल जाता है क्योंकि बंदा practice के अंदर में हूँ तो मेरे को मेरे को ऐसा लगता है क्यार मैं मेरे बच्चों के सामने सब कुछ रख दो सर 142,12 जब भी आता है यह generally 143,2 के notice के साथ आता है 142,12 जो आता है यह generally 143,2 के notice के साथ आता है हाला कि मैं आपको एक बात बता दू 143,2 और 142,12 के अंदर में बहुत सारी dissimilarities है कुछ differences भी है मैं पहले आपको वो clear करता हूँ चाहे तो आप लोग लिखके रखे 143, subsection 2, 143, subsection 2 और 142,11 यहां आपको एक difference समझना बहुत ज़रूर है 143,2 यह भी notice है पर यह notice है before assessment और यह जो notice है यह notice है for calling information हाला कि मैं आपको बता दू 143,2 के तहद भी 143,2 के तहद भी आपसे information मंगाई जाती है जब आप 143,2 का notice देखेंगे अपने किसी भी client का यहां पर भी information can be called लेकिन यहां जो information मंगाई जाती है वो questionnaire के थू मंगाई जाती है आपको क्या करता है यह 143,2 के अंदर में क्या कर देता है एक questionnaire देता है कि मिरको इसके बारे में clarity दो इसके बारे में clarity दो इसके बारे में clarity दो एक questionnaire देता है जैसे audit में questionnaire होता है बिल्कुल उसी तरीके से आपको एक questionnaire दे दिया जाता है और questionnaire के basis पे आपसे information मंगाई जाती है आप मुझे provide कीजे within so so and time आपको दे दिया जाता है अच्छा जी सर यह जो 1432 होता है यह any number of years के लिए होता है ज्यांद सुनिएगा 1432 जो होता है यह आप से कितने भी साल के information मंगाई जा सकती है क्योंकि वो आपका assessment कर रहे हैं तो आपको कोई भी year की information मंगाई जा सकती है जब इसके अलावा three previous year के हो सकते याने in total 4 years current year plus three previous year ऐसे overall 4 years के लिए क्या क्या जा सकता है आप से information मंगाई जा सकती है लौग हिसाफ से देखा जाए तो यह more powerful है यह less powerful है ड्यान से सुनना और मेरे हिसाफ से आप लोगों ने लिख लेना चाहिए 14212 143 to 14212 यह more powerful है यह less powerful है सर लेस powerful क्यों है logically अगर आप देखे तो इसके बिना भी आपकी assessment हो सकती है दूसरी important बात यहां पर max 3 साल की information आ सकती है इसी के लिए यह less powerful हो जाता है सर लेस पावरफुल होने के बाउजूद भी why this section has been brought लिखके रखें वाइड इस section has been inserted जब इतना ही less powerful है तो इस section को insert क्यों किया गया मैं आपको बताता हूँ इसके तार जूडते है section 144 से सर कैसे तार जूडते है 144 से मुझे भी समझाए मैं भ आवरेज बच्चाँ मैंने बताता हूँ 144 से इसके तार ऐसे जूडते है कि जब 144 होता है तो मैंने आपको बताया है कि क्या निकलता है शो कॉज नोटिस के क्या होता है जजब show-quauze notice निकलता है और assessi का best judgment assessment करना हो तो best judgment assessment हवा में नहीं किया जाता उसके तहत क्या किया जाता है 142,12 का notice दिया जाता है और उसकी information मंगाई जाती है बरे बरे आपले अब वो assessment करने तो नहीं आरहा है पर information तो उसकी लगेगी 142, 12 के तहट उसकी information मंगए जाती है और उस information की basis पे 144 किया जाता है best judgment assessment किया जाता है तो ऐसा भी नहीं कि best judgment assessment मतलब कुछ भी हवा में कर देंगे यह अपने मर्जी से कुछ भी निकाल देगा नहीं जब आप 144 के basic word पढ़ेंगे law का interpretation करेंगे basic word पढ़ेंगे तो वहाँ पे लिखा होगा on the basis of information available you can do best judgment assessment और यह जो word है न on the basis of information available यही है 142, 12 इसी लिए less powerful होने के बावजूद भी आपसे information मंगाने का पहला तरीका बनता है 142, 12 यहाँ पे लिखेगा because on the basis of information you can do best judgment assessment under section 144 यह है इसके पिछे का logic यह है इसके पिछे का logic अच्छा जी चलिए वापस शालू करता है 143, 12 क्या मंगाया जा सकता है information मंगाया जा सकता है कौन से information मंगाया जा सकता है कोई भी document information मंगाया जा सकता है क्या आपकी personal details में मंगाया जा सकते है जी हाँ आपकी personal details में मंगाया सकते है कितने साल के detail मंगाया जा सकते है three previous year के detail मंगाया जा सकती है कोई problem नहीं है राइट अच्छा जी सर सर मुझे एक और बात जाननी थी 142, 1, 2 और 143, 2 में क्या फरक है दोनों के बीच में मैंने फरक बता दिया दोनों नोटिस ही है लेकिन एक नोटिस आपके assessment से information मंगाना चाहती है assessment के लिए information मंगाना चाहती है दूसरी भी उसी के लिए मंगाई जा सकती है लेकिन ये कितने भी सालों के लिए हो सकती है और ये maximum 3 years के लिए हो सकती है so this seems to be more powerful as compared to 142.12 बरबर है अच्छा जी फिर 142.12 क्यों लाया जब ये more powerful है और ये less powerful है तो ये इसलिए लाया गया क्योंकि best judgment assessment भी करना जाएंगे तो उस time पर आपको information लगीगी और वो information यहां से call की जाती है यहने मोटा मोटी तौर पर तुम यह बोल सकते हो अगर सीधे तरह के assessment होने वाली रहेगी information call हो जाएगी 143.2 या 143.2 या 142.12 के हिसाफ से और अगर best judgment assessment होने वाली रहेगी तो फिर ये ना issue हो करके क्या issue होगा 142.12 issue होगा और आपसे information call की जाएगी अच्छा जी सर सर मुझे एक बात बताईए असेशी information मंगा सकता है बिलकुल मंगा सकता है सर क्या असेशी तब भी information मंगा सकता है जब असेशी को return filing obligation ना हो एक केस मेरे पास ऐसा आया था और इसलिए मैं आपके साथी डिसकस कर रहा हूँ मेरे ही client का एक केस है जो आया था जिसके अंदर में क्या था असेशी वह नॉट रिक्वाइट तो फाल रिटन अफ इंकम और अब ऐसे ही केस में क्योंकि वह हर साल रिटन भर रहा था और उस पर्टिकुलर रियर में उसकी इंकम नहीं होईती जादा तो उसने रिटन नहीं भरा अब ऐसे केस में हुआ यह कि एओ के तरफ से 14212 आ गया कि इसको information दो and there arises a question कि क्या return भरने का obligation नहीं है तो भी information call की जा सकती है क्या answer is yes 14212 यह information calling section है और इसमें कहीं पे भी यह नहीं लिखा है कि आपको return filing करना mandate रही है return filing obligation की बात यहां पर किये ही नहीं है आप से information मंगाई है इसका return filing filing से कोई lending नहीं है समझ मैं ही मेरे बात ओके सो चलिए यह लिख दिया होगा आपने यहां मैं वापस आता हूँ बहुत deep dive कर रहे हैं आपन वापस से समझते है 1421 14211 14212 14211 आपसे return भरने की बात करेगा return नहीं भी obligation है तू भी आपको file करना है कितने दिन में file करना है notice में लिखा होगा maximum कितने सालों के हो सकते हैं नहीं पता उसके अंदर में लिखा होगा यह notice max कब तक आ सकती है कोई time limit नहीं लिखा है यह जब चाहे आप से यह करवा सकता है पर practical aspect में छही assessment के अंदर में आपको आ जाएगी है notice ठीक है सरी हो गया return भरने वाली बात अब आते हैं information का वाली बात information कौन सी मंगाय जा सकती है business information में मंगाय जा सकती है personal information में मंगाय जा सकती है return भरना नहीं भरना इसससे कोई obligation या कोई लिन दिन नहीं है आपको information देनी होगी sir information नहीं दिया तो क्या हो जाएगा best judgment assessment आपकी हो सकती है yes information नहीं दिया तो best judgment assessment आपकी हो सकती है ठीक है अब एक और बात sir आपने हमें बताया था sir मैं और basic में जाना चाता हूँ, और detail में जाना चाता हूँ, क्योंकि मैं को ऐसा लगता है, कि CA final में अब ये आखरी class है, इसके बाद तो मुझे कभी class या tax पढ़ने नहीं मिलेगा, और मैंने तो आपको select किया है, तो आप से ही पूछूँँगा, मैंने बोला, okay, आगे बोल, sir ये जो 142, 12 है, क्या सिर्फ ये एक ही assessment 143 या 144 के लिए हो सकता है, answer is no, 142, 12 एक common section है, कोई भी assessment करने के लिए, sir कोई भी का मतलब हमने आपको 4 assessment बताये थे, 143, 144, 147, 153A, तो चारों में से कोई भी assessment हो रहा हो, आप 142, 12 के तहर information call कर सकते है, this is a general section for calling information, for doing assessment, जब हम word बोलते हैं, section का पहला word पड़ते है, inquiry before assessment, यहाँ ये नहीं लिखा assessment मतलब scrutiny assessment, best judgment assessment, assessment मतलब any assessment, कितने assessment भी करें है, 4, normal, regular assessment, best judgment assessment, 3, 148, income escaping assessment, 4, assessment after search and seizure, 153 वाला, कोई भी चलेगा, चलिए सर, बहुत बढ़ी असर, 142, 1, 1, 142, 1, 2, देखेंगे तो मैंने दोनों पार्ट को यहीं डिवाइड करके रखा है, inquiry before assessment, नाम ही है, इसे चालू हो रहा, assessment के पहले की जाने वाली inquiry, for the purpose of making assessment, assessment करने के लिए, यहाँ से बढ़ चालू हो रहा, for the purpose of making assessment, AO shall require the assessi, पहले आते है, 142, 1, 1, 100% focus इस पे, AO क्या करेगा, return भरने बोलेगा, time limit उसे के अंदर में लिखा होगा, maximum time दियावा नहीं है, return भरने का time limit, notice में दिया होगा, यह notice कब तक issue हो सकते है, उसका time limit दियावा नहीं है, so AO shall require the assessi to file return of income in the prescribed time and manner, prescribed time मतलब notice में ही लिखा होगा, time क्या है, manner मतलब कौन सा ITR या किस form में देना है, वो वहाँ पे लिखावा होगा, the ROI shall be deemed to be returned under 139, यह जो return file क्या जा रहा है, यह deemed कर लिया जाएगा, आपने 139 के अंदर में भरा है, यह जो return भरा जा रहा है, यह मान लि कीजे, मेरी return भरने की due date 31st of July, इतना ज्यादा practical question आपके सामने पूछ रहा हूँ, कि आप अपने office में जाके discussion कीजेगा, अपने articles, जो छोटे articles होंगे, उससे discuss कीजेगा, अपने boss से discuss कीजेगा, बड़ा मज़ा आएगा, और उसके बाद आप मेरे को बोलेंगे, sir, respect, मज़ा आ गया, ऐसा बोलोगे, आप मेरे को direct, sir, July was the due date to file return of income, 31st July, बरवर है, 142, 1, 2, sorry, 142, 1, 1 का notice आता है, return भरने के लिए, in the month of November, July was your due date, November के अंदर में आपको एक notice आता है, notice आते ही, 5 दिन के अंदर में आप अपना return भर देते हैं, बरवर, अब मैं आपसे एक सवाल पूछना चाहूँगा, यह return तो आपने 1391 के time limit के अंदर में नहीं भरा, और return अगर आपने नहीं भरा within the time limit, तो एक चीज जो आपको लगती है, वो लगती है, 234F की fees, तो अब मेरा सवाल है, कि due date July था, notice आई November में return भर, 5 November को आपने return भर दिया, अब assessi जानना चाहता है, कि 234F का fees आपको लगेगा या नहीं लगेगा, बोलो अब मुझे जवाब, 234F का fees लगना चाहिए या नहीं, मैं fees का section 234 है, फिर से आपको recall करवादू, अगर income 5 लाक रुपे के उपर नहीं होगी, fees 1000 रुपे लगेगी, due date के बाद, up to December अगर आपने return भरा 5000 रुपे तक की fees, beyond December भरा जरूर पूछेगा ये सवाल, और जब इस सवाल का जवाब आप उनसे पूछेंगा, और वो नहीं बता पाएंगे, और आप उनको जवाब बताएंगे, उनके आप में आत्मा आसो बलेंगे, भाय, respect, मजा आ गया, क्या 234F का fees लगना चाहिए, इसलिए मैं कहता हूँ साब पड़ो तो हद कर दो और ना प्रोग्राम रद कर दो, practical plus practice, and the answer is, नहीं लगीगे, पुछो क्यों, लाइन पड़ी आपको समझ में आएगा, ये return जो आप भर रहे हैं 14211 के तहत, इसे हम मान रहे हैं कि आपने 139 में भरा है, hence हमने तो ये ही अजूम कर लिया, आपने within time भर प्रैक्टिकल आस्पेक्ट, आप खुदी बोल रहे हैं कि ये जो return भरा है, ये 139 के अंदर में है, मान रहे है 139 के अंदर में, तो अगर ये January में भरा होता, ये notice January में आए होती, January में भी हमने return भरा होता, तो अभी 234 F का fees हम नहीं लगाते, क्यों नहीं लगाते, आप खु अंचे बता रहे हैं लोग ऐसा करते हैं, मान लो return नहीं भरा, बरे बरे, कई बार तो अससी को बोलते हैं कि भाया तू क्या कर, be later return भी मद भर, अंदे notice, तब देखेंगे, हाँ ऐसा होता है, ऐसा होता है, उसको बोलते, be later return भी मद भर, अंदे notice, क्योंकि be later return भरा, तो 234 F आएगा बाबू, one water to one, भरा, तो 234 F नहीं आएगा, तो 5,000, 10,000 बताने, return भर नहीं, मद भर, नहीं आया, तो तू वैसे भी बज़ी गया, आया, तो तेरी फीस बज़ी गया, लूप हो ले, याद रखेगा, अपन ऐसा नहीं, बट बिटा, एक बात याद रखेंगे, हाला कि मैं अगर आपको मेरा definition बता हूँ, ethics का, तो थोड़ा different है, कुछ लोग इससे agree कर भी सकते हैं, कुछ नहीं भी agree करेंगे, ठीक है, बट मैं मेरा definition बता हूँ, मेरा definition ये, ethics are very important word in books, ethics is a very beautiful word, but in books, और मैं ये इसलिए कहना हूँ, क्यों कि मैं practice में हूँ, और जितने बनाए हैं, सच में बताओ, कि income के basis पर tax निकालते हो, office में, या tax के basis पर income निकालते हो, अससी कितना tax दे करना चाता हो, और उसका reverse calculation करते हो, article chip करी है, तो तुम्हें इस बात की सच्चा ही पता है, अब हम ethics preach नहीं कर सकते, so ethics is a very beautiful word, कहा, books में, books में है, no doubt, ये मेरा personal issue है, मेर असा लगा कि ethics होना चीए था नहीं थे, और over the period of time जब पहली बार bribe paid किया, assessment के तौरां जब पहली बार bribe paid किया, तो मेरको भी ऐसा लगता था, जब तक कि मैं student था, कि नहीं अपने अच्छा आदमी मनेंगे, bribe paid नहीं करेंगे, ethics follow करेंगे, so on and so forth, but over the period of time, एकदम fact बात कि system आप से कुछ और demand करता है, and you have to be with them only, एक बात याद रखना, तो it's a very beautiful word, but in books, समझ लिजे आप, right, but when it comes to your practice, आप बहुत try करता है, पर यह हो नहीं पाता है, एकदम fact बताता हूं, so 142.11, AO shall require the SSC to file return of income in prescribed time and the manner, the return of income so filed shall deem to be the return under 1391, hence 234F की fees applicable नहीं है, वो यहाँ पर हम लोग लिखेगे, या आप लिख दीजे, इसके आगे भी अगर आप लिखना चाहें, तो बिल्दास लिख दीजे, hence, fees under section 234F is not applied, even if ROI is after the due date, even if ROI is after the due date, या आप लिख के रखें, डंजर, 142.12 पर आ जाहिए, to produce और cost to produce, such accounts, all documents as AO may require, उन्हें लिखा है, such document or information, such का मतलब है, जो उसने मांगा, यहाँ such का मतलब क्या है, यह जो वर्ड लिखा है, such, as इसका interpretation है, as demanded by AO, AO ने जैसा demand किया, उसके basis के उपर, right, including the statement of asset and liabilities, not more than 3 years prior to previous year, in short कितने होगा, total 4 साल, इस साल का तो ही, plus 3 previous years के उपर आप नहीं बढ़ सकते, previous approval of JC, joint commissioner is required, if the details of all asset and liabilities are not included in accounts, जिसका मतलब यह है, कि अगर आप personal asset and liabilities मंग रहे हैं, जो off balance sheet है, personal asset and liabilities which are not included in balance sheet, will be, will be covered only with the approval of JC, तो business वाले सारे information आप without approval of JC भी मंगा सकते हो, लेकिन personal asset and liabilities के details अगर आपको चाहिए, तो वो JC के approval के साथ ही आएंगे, even though अगर JC खुदी assessment कर रहा होगा, because JC is one of the AO, तो फिर किसी के approval की requirement नहीं है, यह बात समझ के चलिएगा, ठीक है सब, आईए, this notice can be issued without any time limit, जैसा कि मैंने कहा था, 142, 12 को कोई, 142, 1, in total अगर हम बात कर लें, या 2, जैसा भी, इसकी कोई time limit नहीं है, issue करने की, यह कभी भी issue किया जा सकता है, तो जैसा, you know, intimation का time limit होता है, इसका कोई time limit नहीं है, but obviously before completion of the time limit of assessment, और maximum assessment, 6 assessment years के लिए हो सकती है, यह 148 में हम लोग देखेंगे, तो वो एक चीज़ है, जो भी material gathered हुआ होगा, उसके basis पे उसको opportunity of being heard मिलना बहुत ज़रूरी है, अगर opportunity of being heard नहीं मिलता है, तो आपको तो पता है, यह क्या हो जाएगा, principle of natural justice के against में हो जाएगा, और आपको क्या करना पड़ेगा, assessment invalid हो जाएगी, ठीक है, इसके नीचे आ रहा हूँ, मैं थोड़ा सा पहले नीचे आ रहा हूँ, by issuing 142.12 alone, AO cannot make the assessment, normally, the notice is issued after giving 143.2, 144, 148, 153A, तो assessment कोई भी हो, जब आपको information की ज़रूँ तो, you can definitely use 142.12, if reply to show cause notice under 144 is unsatisfactory, then AO issue the notice of 142.12 to gather the information for the purpose of making bad judgment assessment. तो जब show cause notice के उपर उसको जवाब पूचे जाते हैं, यह जवाब unsatisfactory रहे, तो तुरंत AO 142.12 बुलाता है, उससे information collect करता है, और फिर ही best judgment assessment करता है, तो वो भी चीज़ यहाँ पर दिखे लिया, तो यह दो पार्ट को आपने highlight कर दिया, notice under 142.12 can be issued whether the assessor has filed return of income or not, जैसे कि मैंने आप से कहा था कि return of income भरा हो या नहीं भरा हो, उसका information calling से कोई linden नहीं है, clear है मालिक? सर, अगर इसका compliance नहीं हुआ, तो क्या? आपको बुला था information दे, आपने information नहीं दी, आपको बुला था return भर, आपने return नहीं भरा, बताइए क्या हो सकता है, क्या कर लोगे? 144 best judgment assessment, क्या हो सकता है, सबसे पहली चीज़ हो सकती है, आपको बुला जा सकता है, best judgment assessment, directly आपके साथ best judgment assessment हो सकता है, दूसरा, एक और बात याद रख लीजे, जब भी AO का order नहीं माना, a strict penalty of 10,000, which is given in 272A, तो 272A, 1D कहता है, कि आपने अगर AO का order नहीं माना, तो 10,000 rupees is the penalty for not complying with the order of AO, 10,000 rupees आपको penalty लग सकती है, prosecution दिया जा सकता है, jail दी जा सकती है आपको एक साल तक की, हलाकि ये बहुत बड़ी चीज़ है और इतने आसानी से नहीं होती, प्लस आपके उपर सर्च के order भी issue हो सकते है, 132 के तहट, यस, आपको सर्च के order भी दिये जा सकते है, आपको शक हो जाएगा कि ये information क्यों नहीं दे रहा है, अगर ये information नहीं दे रहा है, तो दया, पता लगाओ, कुछ तो गड़बड है, 132 के तहट, सर्च के order भी निकल सकते हैं, तो आपने अगर नहीं दिया, तो आपके साथ 4 चीज़े हो सकते हैं, पहला बैस जेजमेंट जो जनरली होता है, दूसरा 10,000 रुपे तक ही penalty लगाई जा सकती है, तीसरा prosecution मिल सकता है, एक साल तक का, प्लस चौथा आपके उपर search भी हो सकता है, अगर आप chronology समझें, तो पहला बैस जेजमेंट एसस्मेंट होगा, दूसरा आपके उपर penalty लगाई जाएगी, तीसरा search का order होगा और चौथा फिर prosecution होगा, if any, बहुत extreme cases के अंदर में, चलिए sir, I hope आपने सबसे पहले क्या लिखा होगा, 143.2 and 142.12, मैं जितनी चीज़े आपसे कहता हूँ, यह सारी चीज़ा मैं आपको लिखा के भी दूँगा, don't worry, calling of information, section का नाम लिखिए, inquiry before assessment, inquiry before assessment, आजाएए, section के उपर ध्यान देते हैं, section क्या कहता है हमसे, section हमसे कहता है, return furnish करने को, तो क्या होगा, AO will require the assessi, to file roi within time limit given in the notice, पहला पॉइंट, notice can be issued, only after the due date, यह बात याद रखिएगा, for making best judgment assessment under section 144, notice under section 142.11 is not required, अगर assessi ने पहले ही सोच लिया है कि उसको best judgment assessment करना है, तो फिर return भरने की जरौत ही नहीं है, ROI is required, if notice is issued, even when, he is not required to file return under section 139 अगर यह notice आई है तो आपको क्या करना है return भरना है भले ही आपका obligation हो या ना हो because इसको non-compliance आपका best judgment assessment attract कर देगा तो आपकी obligation हो या ना हो आपको यह करना ही करना है अब मिल सकारि और रखकी आपकी sushi आपकी करें रखिए याफ हो विल रखकी है बुक्यापू recovery and information. For off-balance sheet, a Senn-Len liability, approval of JC is required. Generally, this notice is received, along with the notice under section 143 to 144, 148, 153A. लिख लीजे, अगर आपका left side का कुछ छूटा भी है, तो मैं नीचे रखूँ गई, आपको easily clear हो जाएगा. maximum information for three years prior to previous year can be called, in total four assessment year. Notice under section 142.12 can be issued, whether he is required to to file, ROI or not. दोनों के निच्छे common arrow, लीजे सर आपके flow charts भी साथ-साथ में prepared हे रहे, there is no time limit for issue of notice under section 142. कोई time limit नहीं है, notice issue करने की under section 142. चलिए, यह नहीं हुआ है, तो प्लीज एक बार complete कर लीजे, धन्यजे, तो आए, बार के देे रहे जाए.. अब आते हैं आगे बढ़ते हैं चार्ट को फिर से रिकॉल करते हैं सबसे पहले सेल्फ असेस्मेंट टैक्स पे किया जाएगा सेल्फ असेस्मेंट टैक्स के बाद क्या होगा असेसी रिटन भरेगा रिटन भरने के बाद उसका समरी असेस्मेंट होगा 1431 के अंदर में समरी असेस्मेंट होने के बाद एओ डिसाड करेगा असेस्मेंट करना है अगर असेस्मेंट करना है तो कुछ लोगों से वो रिटन कुछ लोगों से वो क्या करेगा, information call करेगा, इसके बाद क्या होगा, अब वो ये information ले लेता है, आपके return के साथ साथ एक एक चीज़े audit करता है, practically समझना, एक एक चीज़े audit करता है, जहाँ जहाँ पे भी, जिस entry में भी उसको problem होगा, उसका एक, you know, notes and sheets होता है, Aos, notes and sheets बोला जाता है, इसको green color का होता है, आप कभी भी assessment करने, if any गए, तो आपको दीखेगा, कि ऐसा एक, you know, cardboard होता है, cardboard के उपर green page रखावा होता है, और उसके बीच में एक line होती है, इस side कुछ उसके information date वगरे लिखने के लिए होता है, कैसे work करते हैं, notice आपको एक बारी म notice दिया जाए, एक बार ही आपको notice देता है, उसके बार जब assessment चालू हो जाता है, ऐसा नहीं होता है कि एक बार department visit करना पड़ता है, multiple time department visit करता है, तो ठीक उसी तरीके से AO क्या करता है, बाद में इसका audit करना पूरा शुरू करता है, analyze करना पूरा शुरू करता है, एक एक expenditure को देखता है और जहाँ जहाँ उसको doubt हो, वो audit notes and sheets के अंदर में लिख देता है, तो जैसे auditor क्या करता है, आपका balance sheet उठाता है, P&L उठाता है, उसमें से एक एक item को re-verify करता है, आपके books up account से, ठीक उसी तरह से AOB करना आगे बढ़ता है, इस series के अंदर में जब वो आगे कि हो सकता है, उससे account समझ में आए, दूसरा issue हो सकता है, उससे account नहीं समझ में आए, दो बाते हो सकती है, अपने को भी होता है as auditor, कुछ information, कुछ document, कुछ चीज़ें हमें समझ आती है, और कुछ चीज़ें हमें नहीं समझ में आती है, चले पहले थोड़े से दूसरा दरफ चलते हैं कि यह उसे information कुछ भी नहीं समझ में आई ऐसा हो सकता है बहुत बार हो सकता है अगर उसे information नहीं समझ में आ रही अगर उसे information नहीं समझ में आए तो आप चार्ट अगर देखेंगे तो चार्ट के अंदर आपको दिखता है 142 2a पहला power और दूसरा power 142 ए दोनों लग चीज़े हैं, समझते हैं क्या चीज़ पहली जी पहला ओरす पेशल ओर transmisal audit का मतलब क्या होता है?, अगर आपकी अगार इसको नहीं समझ में आ रहे हैं AO को आपकी अगाउट से करने ही समझ में आ रहे हैं तो वह पहली चीज करेगा special audit का order देगा special audit का order क्या होता है जरा समझेगा एयो order देता है कब कभी order issue किया जा सकता है क्या ऐसे कहीं कुछ लिखा है कि कब कब कौन कौन से cases में यह हो सकता है answer is yes पहले यह होता था कि मैं आपको बताता हूँ इसके पिछे का logic क्या है logic यह था कि एक समय ऐसा था कि AO की और जो professionals होते थे chartered accountants की कई बार इनकी क्या हो जाती थी जुगल बंदी हो जाती थी और AO किसी भी reason के वज़े से उठा करके क्या देदेता था chartered accountant के पास देदेता था case और कहीं ना कहीं दोनों भी earn करते थे over the period of time जब यह पता चला तो department ने clear cut cases लिख दिये कि किन किन reasons के वज़े से ही आप special audit का order दे पाएंगे आईए उन reasons को analyze करते है पहला reasons क्या हो सकता है पहला reason है sir nature and complexity of accounts कई बार ऐसा होता है कि वो इतना complex nature का होता है कि AOA से समझी नहीं पाता कि यह business किस तरीके का और accounts किस तरीके से maintain किये गए है वो clear cut नहीं समझ पाता और ऐसे cases में वो special audit का order दे सकता है मैं आपको कुछ examples भी बताते जाओंगा आप चाहें तो यह जो notes हैं यहाँ पर columns बने वे हैं यहाँ पर आप साथ साथ में लिखते जाए nature and complexity of accounts पहला है share और commodity trader भयानक complex होते हैं sir इनके accounts sir कहां बहुत तो easy तो होते हैं profit and loss account statement मिल जाता है जब आपके assessment होते हैं से profit and loss statement से काम नहीं चलता है वो आपके पूरे transactions को analyze करेंगे कई बार तो ऐसा होता है हम intraday trade कर देते कई बार हम call put एक साथ खेल देते हैं hedge खेल लालते तो उसके लिए correlate करना बड़ा मुश्कील हो जाता है कर ऐसे cases में वो क्या कर देता है special audit को order देता है दूसरा बनता है volume of accounts imagine किजेगा company imagine किजेगा company like sun pharma imagine किजेगा company like Cepla, Lupin इनके accounts कितने huge होंगे कितने volumnius होंगे अगर इनके assessment open हुए तो आपको लगता है AKO पूरा ये कर पाएगा नहीं क्यूंकि उसको बहुत सारे assessment करना है उसके अंदर में तो वो क्या कर देता है क्या करे अगर उसको doubt हराओ correctness के बारे में तो वो इस चीज का decision ले सकता है चौता होता है multiplicity of transaction shares के case में भी apply कर सकता है या फिर दूसरा example दो आपको तो आपके city के को जो भी joints होंगे जो food outlets होंगे हलाकि कोवड-19 situation के अंदर में food joints तो खेर बाहर के बहुत सार ने तो बंद कर दिया बट स्टिल स्वीगी चालू है तो कुछ तो चल रहता है हमारा not the point is कि सर आप अभी भी बाहर का खा रहे हैं मुझे बताईएगा सर मेसेजर सिच करके कि आप लोग अभी भी भी बाहर का खा रहे हैं या नहीं मैं बहुत ज़्यादा foodie हूँ आप लोग समझ भी सकते हैं देख करके मुझे खाना बहुत पसंद है और मेरे life का मोटो है कि या अदमी खाने के लिए जीता और जीने के लिए खाता है तो मैं पहले वाले मैं से आता हूँ कि खाने के लिए जीता हूँ मैं उस category में आता हू तो मैं उमीद करता हूँ मैं जब भी आपके city के अंदर में आऊ और हम लोग मिले तो प्लीज आप मुझे वहां के अच्छे food outlets पे जरूर ले करके जाना राइट मैं यह आपसे उमीद रखता हूँ चलिए आगे बढ़ना तो जो भी आपके food outlets होने अब जैसे पूने का मैं transaction वड़ापाओ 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 किसी का एक दो तीन मतलब इतने ज़्यादा multiple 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 transaction होता है यह बोर है वड़ापाओ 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 coffee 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 multiplicity of transaction बहुत जयादा है और इसके इंदर में कई बार confusion हो जाता है कुछ accounts record होते हैं कुछ नहीं होते इस बारे म और जनरली अपने को ऐसा देखने को नहीं मिलता है मैं आपको बताता हूँ क्योंकि हमारे पास एक ऐसे client है और वो बहुत complicated case है आपको उनका business model ही नहीं समझ में आता मैं आपको बताता हूँ क्या करते हैं वो लो वो क्या करते हैं जो companies होती है जो मेरे client हो क्या करते हैं companies से पूरी के पूरी jeans का contract उठाते हैं और इसे wholesaler को देते हैं हाँ और यही उनका business है जिससे उनको एक revenue अन होता है सर इसमें revenue क्या है? Commissioning company का product अलग-अलग wholesalers तक के पहुचाना इसके उपर उनको एक commission मिलता है turnover based commission होता है अब यह business इतना complicated इसलिए भी है क्योंकि इसके लिए उनको कोई दुकान की ज़रोती नहीं है यह business totally घर से operate होता है totally mobile से operate होता है अलग-अलग companies में साल में सिर्फ एक महीने के लिए इनको अलग-अलग companies में जाना पड़ता है वो एक मेना यह complete tour and travels पर होते है और उसके बाद पूरा साल इनको घर पे बैटना है and you won't believe turnover profit turnover reaches in crores क्योंकि आप company से उठा रहे हो और wholesaler को दे रहे हो मतलब आप कहीं बीच में हुई नहीं सिद्धा उनको उठाना ना आपको stock रखना है ना आपको stock maintain करना है कुछ भी transaction नहीं सिर्फ यहां से delivery का एक call लेना है यहां पर received का एक call लेना है इसी बीच उनको करोडो का profit है अब जब हम इनके balance sheet बनाते हैं क्योंकि इनको हर साल assessment आता है अब जब हम इनके balance sheet बनाते हैं तो problem बता है क्या होता है यह बोलता है कि आप profit करोडो का दिखा रहे है business कर रहे हैं यह दिखा रहे है पर ना कोई purchase है ना कोई sales है ना कोई stock है कैसे होता है यह काम हमने बोला sir commissioning में होता है वो बोलते हैं हमारे पास बहुत सारे commission agent है पर वो stock maintain करते हैं तो इनके case में वो stock क्यों नहीं है और इनके agreements कहा है अब agreement पे बात होती नहीं है यह पूरे का पूरा relationship basis पे काम चलता है साथी साथ में same business उनका cement का भी है मतलब वोई company से लेना और wholesaler को provide करना अलग-अलग बंदा जो wholesaler या stock maintain कर सकता है उसको देना एसी बस लिंक जोड़ना है दो लोगों की और इसके लिए इनको turnover based commission मिलता है तो यह कैसा business है ऐसा कैसा होता है investment totally zero business के अंदर में और profit करोडों का तो ऐसे cases के अंदर में specialized nature of business होता है activity नहीं समझ में आती कई बार तो उसके लिए भी क्या किया जा सकता है अब मुझे बता ही क्या तो भी ऐसा order मेरे खिलाफ इशू किया जा सकता है यह हां सर बिलकुल इशू हो सकता है 142 टूए एक special power है भाई साब 142 टूए एक special power है जो power देता है कि आपको अगर यह order रिशीवा आपका पहले audit हुआ हो या नहीं हुआ आपको दुबारा से audit करवाना है तो एक अगर ऐसा कुछ order रिशू हुआ है तो आपको दुबारा से audit करवाना है भले आपको audit क्यों न हो चुका हो सर मुझे एक बात बताईए यह audit करेगा कौन करेगा यह audit सर यह audit CA करेगा सर CSCA में नहीं यह सिर्फ chartered accountant को power दिया वाय है अच्छा जी सर सर मुझे एक और बात बताईए यह CA select कौन करेगा हम select करेंगे या फिर department select करेगा यह CA select कौन करेगा कैसी बाते करना है सर आप अगर आपका ही selection होता तो फिर audit का requirement यह आप अपने हिजाब से से कभी भी मोल्ड कर पाते और independence of auditor नाम का तो concept भी खतम हो जाता तो कौन करेगा मतलब क्या department एक CA nominate करेगा वो इसका audit करेगा आपका CA नहीं CIT Commissioner of Income Tax ने कुछ CA को nominate कियावा है वो इसका audit करते है आपका CA नहीं करेगा तो सर audit जब भी होता है तो audit का एक report होता है तो क्या special audit का भी कोई report है ऐसा कुछ दिया है lock के अंदर में हाँ सर हाँ जैसे हर audit का एक report होता है ठीक उसी तरीके सा special audit का भी एक report बनता है और ये report आपको देना होता है वो CA देता है जो nominate किया जाता है अच्छा जी सर तो हर audit का एक maximum time limit होता है जैसे आप 44 AB की बात करेंगे तो उसका भी time limit है maximum time limit तो क्या आपके ये जो audit देना है special audit इसका भी कोई time limit है येस special order के अंदर में लिखा होता है कितने time के अंदर आप क्या करेंगे ये audit report AO को provide कर देंगे तो जो भी CA nominate हुआ है सर मान लीजे अगर वो AO इस time के अंदर में नहीं provide कर पाया जो time आपने notice के अंदर में लिखा था let's say notice के अंदर में लिखा था within 45 days कर देना 45 days में वो नहीं कर पाया multiplicity volume of transaction तो फिर तो भी सर section ने AO को एक और power दिया ऐसा हुआ था एक बार और इस time पे section को suitably amend किया गया था और कहा गया था कि अगर within time नहीं भी हो पाया तो AO के पास power रहेगा कि वो इस time limit को extend कर सकता है सर ये तो गलत है ना फिर फिर तो AO क्या करेगा multiplicity of transaction volume of transaction फिर तो वो अपने हिसाब से कितने भी साल आगे बढ़ा देगा जब उसके हाथ में power रहे पोस्पॉंड करनेगा तो फिर तो सर कितने भी साल हो जाएगा ये थोड़ी जैस्टिस हुआ सर सर ऐसा नहीं है यहाँ पर ये law है कि आप चाहें तो ये कितने भी साल के लिए extend हो सकता है ऐसा नहीं है ये दिया है maximum 180 days के लिए हो सकता है याने आप extension भी दे सकते हैं but the overall period of this special audit shall not exceed 180 days generally time limit कितना लिखा होगा notice में लिखा होगा लेकिन आप इसे extend कर सकते हैं पर extension भी maximum कितने दिन का हो सकता है 180 days का हो सकता है याने overall period including extension 180 days का हो सकता उसे उपर नहीं हो सकता वाव वाव सर क्या बात है चलो time limit हो है सर में लोको एक और जानना है सर मुझे एक बात बताईए इस audit की fees कौन देगा क्योंकि मेरे हिसाब से accounts बरावर है शक आपको है मैं तो fees नहीं दूँगा नहीं नहीं audit आपका हो रहा है इस आपको है और अगर आपको मेरे हिसाब से तो accounts बरावर है कर दो audit आपको नहीं समझ में आ रहा fees मैं नहीं दूँगा यह case आपको बता रहा हूँ मैं सहारा इंडिया सहारा इंडिया supreme court में गए ते इस decision के लिए यह जो बात मैं भी आपके सामने कर रहा था यह सार और अचा मैं पहली बताते नहीं किसे को डरना मत यह जो discussion यह court room वाला discussion यह होता रहता है class में मज़े जरूरी है और जब कोई सामने यह ना आपको एक पुरा drama दिखता है तो आपको पढ़ने में और मज़ा आता है तो भाईया किसी ने डरना मत कि सर कोई क्या होगे कौन कौन से role play कर रहे हो सकता है ना ना point है सहारा इंडिया case सहारा इंडिया वो case था पहले law के अंदर में लिखा था कि जो फीज बेर करेगा वो assessi बेर करेगा और इस line को सहारा इंडिया ने supreme court में challenge किया था कि जब शक यो को है तो इसका फीज मैं क्यों बेर करूँ मैं यह फीज बेर नहीं करूँगा और supreme court ने कहा था yes you are correct शक आपको नहीं है तो आप बेर नहीं करेंगे इसका फीज और आपको तो already audit हो चुका है तब तो बिल्कुल भी नहीं करना चाहिए आपने और इसी time पे जब supreme court का judgment आया बाद में law को change हुआ और वहाँ पे आया the fees shall be born by central government यह हो मतलब central government तो यह जो fees है यह कौन बेर करता है central government बेर करता है और इसी के लिए देखे special audit हर case में नहीं निकला जाता नहीं तो इस पावर का misuse भी हो सकता था इस पावर का misuse भी हो सकता था और इसी लिए जब fees government देता है तो बहुत relevant cases के अंदर ही निकलेगा साथ ही साथ में ऐसे ही कोई भी case जो AO को लगता है उसी के लिए नहीं साथ ही सक्षन के अंदर एक word भी डाला गया कि अगर special audit order करना है तो AO को अपने बॉस से इसका approval लेना पड़ेगा अपरूवल लेना पड़ेगा तभी जाकर करके यह चीज हो पाएगी चलिए बहुत बढ़िया सर मुझे एक बात बताईए यह जो audit report आती है यह जो audit report आती है क्या अब assessment उसी basis पर किया जाएगा answer is yes फिर जो assessment होता है वो इसी basis पर होता है चलिए सर बहुत बढ़िया आईए पढ़ते हैं थोड़ी कुछ बाते और वगड़ेंगे 142 to a special audit word देखें कहां interpretation निकालेंगे if at any stage of proceeding before him क्या शब्द दिये हैं if at any stage of proceeding before him जब से उसने proceeding चालू करी मतलब notice देने के बाद और assessment का order निकालने से पहले कभी भी यह हो सकता है if at any stage of proceeding before him having regards to having regards to मतलब इसका order कौन निकालेगा assessing officer having regards to nature and complexity of accounts, volume of accounts, doubt about the correctness, multiplicity of transactions, specialized nature of business or in the interest of revenue यह पाच्चों mandatarily याद रखने है पाच्चों 143-1 में बोलता है याद रखने के लिए अब 142-2a में बोल रहा हूं यह याद रखने है इन ही reasons के वजह सकता कोई और reason नहीं चलेगा सिर्फ यही reason के वजह से हो सकता है the AO is of the opinion that it is necessary to do so, he may give direction for special audit with prior approval of boss CCIT और CIT यहने पहली चीज़ special audit करवाने के लिए पहले AO के पास power था कि वो कभी भी करवा सकता था लेकिन अब ऐसा नहीं हो सकता अब उसको क्या करना होगा अपने boss's से approval लेनी होगी however opportunity of being heard has to be given to assessi before such direction एकदम logical है अगर उसको accounts नहीं समझ में आ रहे है और direct उसने special audit को ओडर दे दिया एक मिनिट आप क्यों special audit का ओडर दे रहे हैं क्यों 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 पैसा आपको कुछ नहीं समझ में आ रहा है मेरे से पूछते थे audit क्यों करवा रहे है आपका भी time waste मेरा भी और फिर भी नहीं समझ में आ रहा हो तो ही special audit के order दिये जाते हैं यहां पर principle of natural justice की भी demand हो जाती है मतलब खदम हो जाती है once direction is given assessi should cooperate with the auditor auditor कौन CA who is nominated by PCIT for getting the details जैसे कि मैंने कहा था कौन होगा chartered accountant होगा लेकिन यह chartered accountant assessi का नहीं होगा department इसे notify करता है auditor should submit a report in form 6B क्या इसकी भी audit report बनती है yes और practically मैंने आपको दे दिया 6B बेर act देखेंगे तो वहाँ लिखा है prescribed form यहाँ पे वो form number है 6B तो आगे बढ़ते your directs the time limit for completion of assessment 142 2a can be ordered during pendency of assessment reassessment but not after completion of assessment जो भी कर सकते हैं आप यह assessment के दोरा नहीं कर सकते हैं assessment के बाद करना possible नहीं है the aggregate period what देखेगा साब the aggregate period originally fixed plus extended in any case 180 days if not submitted within 180 days delayed then the report will be invalid maximum time जो होगा यह notice के अंदर में लिखा होता है क्या A.O. extend कर सकता है yes but the overall period should not exceed 180 days overall period should not exceed 180 days 180 days के beyond अगर यह इस होता है यह invalid माना जाएगा A.O. May Sumoto or application made in this behalf by the assessi and for any good and sufficient reason extend the said period by such further date as he may think fit but aggregate period is subject to 180 days यह याद रखिएगा if directions are issued without show cause notice assessi can file a written petition in high court जदा ध्यान से सुनिएगा मान लिजे अगर आपको opportunity of being heard नहीं दिया गया तो आप के खिलाफ आप क्या कर सकते है आप directly high court में written petition file कर सकते है याद होगा तो मैंने आपको basics में बताया था मेरे बच्चे हाई court में written petition जाता है Supreme Court में special leave petition जाता है तो आप हाई court में जा सकते है प्लाजरा रे मेरे आपी कुंप होगा जैपिर्च कुंप कवर्मेंट करेगा वह किस का काथ रेय cit audit is completed, अगर आपका इसके पहले भी audit हुआ है, तो भी आपको audit करनी है, इससे कोई लिन दिन नहीं है, 142.2.1 का ओडर आया, audit करने का है, इसके पहले audit हुआ हो, नहीं हुआ हो, कोई लिन दिन नहीं, A.O. cannot make a reference for special audit without examining the books of accounts, सर, A.O. स्यू मोटर डायरेक्ली क्या नहीं कर सकता, audit का order नहीं दे सकता, वो सबसे पहले books of accounts चेक करेगा, और उसके basis पे ही, वो क्या करेगा, देगा, पर अब यह बहुत पुराना हो चुका है, सर, मान लो, special audit का order follow नहीं किया, क्या हो जाएगा, एक मिन एक order नहीं माना, उसकी penalty किती, 10,000, दूसरा आपकी वो बजा सकता है, best judgment assessment कर सकता है, तीसरा, आप audit नहीं करवा रहे हो, क्या problem है, आपके उपर search and seizure भी आ सकती है, साथ साथ में, एक साल के लिए आपको jail भी हो सकती है, तो चार चीजे, पहला 144 बजा देगा, 10,000 रुपे का आपको penalty order लग सकता है, prosecution हो सकता है, एक साल के लिए, या फिर search order भी दे सकता है, कि assesses का audit क्यों नहीं करवा रहा है, क्या तकलीफ है, क्यों comply नहीं हो रहा है, तो search भी हो सकता है, याद रगे, इस order के खिलाफ, मान लीजे आपको लगता है, यह गलत order है, आपका audit नहीं होना इसके खिलाफ आप क्या कर सकते है, parent petition file हो सकता है, हाय quote में इसके अलावा कुछ नहीं हो सकता, appeal नहीं हो सकता, rectification नहीं हो सकता, sir क्यों नहीं हो सकता, यह notice नहीं है, बाबा, order है, इसके खिलाफ आपको सीधा-सीधा जाना होगा, कहा, high court में repitishon file करना के लिए, और कोई तर income tax act the assasee has constitutional remedy the assasee can file a writ petition in the high court challenging the validity of the directions under 142 to a so this is a direction direction के against में आप से प्रिट प्रिटिशन कर सकते हो thereafter assasee can file a special leave petition to supreme court high court से भी अगर आपको न्याय नहीं मिलता है तो आप कहां जा सकते हैं supreme court में जा सकते हैं यह बिल्कुल हो सकता है else there is no remedy law इसके अलावा आपको कोई remedy law के अविलिबल नहीं है इसके अलावा आपको कोई भी law के अविलिबल नहीं है एक बार यह paragraph पढ़ लीजे चलिए done आगे बढ़ता है साहब अब आते हैं next section के उपर section 142a चार्ट में जाए चार्ट में अगर आप के अकाउंट समझ में नहीं आए तो पहला पावर वह यूज कर सकते हैं that is 142a second situation you got your accounts you got your accounts but he has a valuation related issue he has got a valuation related issues तब इस section का refer किया जा सकता है 142a अगर उसको के कुछ history बता देता हूं तो आपको बहुत अच्छे से समझ में आएगा कुछ courts ने यह decide किया था कि जब valuation officer के पास जाते हैं आप तो valuation officer को सिफ capital gain purpose के लिए ही यूज किया जा सकता था कुछ courts ऐसा मानते थे कि valuation officer को सिफ capital gain computation के लिए यूज किया जा सकता था और detail में चलते हैं वाट इस डिफरेंच बिट्वीन वाल्यूएशन officer और रजिस्टर्ड वाल्यूवर यह दो बाते आप जिन्दगी में जरूर सुनते हैं अगर आपको यादो तो आप दो वर्ड आप जरूर सुनेंगे एक वाल्यूएशन ऑफिसर दूसरा रजिस्टर्ड वाल्यूवर दोनों के बिचिमा फरक क्या है कभी सोचा और अगर नहीं सोचा तो आज आज आपको अपने दोस्तों से भी पूछना चाहिए मैं तो आपको बताना हूँ पर अपने दोस्तों के पास जाना बोलना पूछना बता वाल्यूएशन ऑफिसर और रजिस्टर्ड वाल्यूवर के बीच में फरक क्या है नहीं बता पाए तो तुम उसे बताना और बुलेगा भाई रिस्पैक्ट आईए मैं आपको बताता हूँ सबसे पहले यहां पे लिख सकते हो यहां पे जगह खाली है इतने से पार्ट का पॉइंट क्या वा होता है वहीं रजिस्टर्ड वाल्यूवर जो होता है यह प्राइविट होता है तो डिपार्टमेंट अगर वैल्यूशन करवाए वह वैल्यूशन ऑफिसर होता है इसको शॉट फॉर्म वी ओ वो वैल्यूशन ऑफिसर डिपार्टमेंट वाला होता है यहीं assessi value करवाए किसी चीज का तो वह होता है registered valuer, yes or no, तो AO को शक है आपके valuation के उपर तो वह valuation officer के पास जाएगा, AO को assessi को निकालना है कि यार मेरी building की value कितनी है, चलो मैं बेचता हूँ मेरी building की value कितनी है, तो वह registered valuer के पास जाकर के क्या निकालता है, उसका value निकालता है, यह दोनों में फरक है, अभी हम किस के पास जा रहे है, registered valuer के पास जा रहे है, नहीं हम जा रहे है, valuation officer के पास, तो history बता देता हूँ, history कुछ ऐसे थी कि एक समय था, जहां पे कुछ courts ने decide किया था कि जो valuation है, यह सिर्फ capital gain purposes के लिए भी use किया है, सिर्फ capital gain purposes के लिए ही use किया all head of income में कहीं पे भी अगर आपको valuation की जोरत पड़े, तो यह section use किया जा सकता है, तो first of all, क्या यह सिर्फ capital gain purpose के लिए use किया जा सकता है section, answer is no, यह section हर उस जगह के लिए use किया जा सकता है, जहां पे आपको value निकालनी हो, या fair market value निकालनी हो, उन हर जगह पे यह section use किया जा स में, अब इसका valuation, क्या इस section को use करके एओ निकाल सकता है, answer is yes, तो ज़रूरी नहीं है, सिर्फ capital gain purpose के लिए, हर head के income, हर head के asset, investments, या fair market value निकालनी के लिए section का use किया जा सकता है, यह होई पहली बात, दूसरी बात, कुछ, अगर history में जा करके देखे section के, तो वो section आपको बता सकता है, कि sir, यह जो section था, यह सिर्फ और सिर्फ तभी use हो सकता था, जब, you know, assessi के accounts जो है, उसके correctness और completeness को ले करके, AO को शक हो, तो ही वो section का use कर सकता है, section को suitably amend किया गया over the period of time, और यहां पे cover कर दिया गया, कि AO को शक हो या ना हो, कभी भी अगर उसको ऐसा लग रहा है कि उसको accounts का valuation, assets का valuation, accounts का valuation, investment का valuation, या किसी का fair market value determine करना है, तो वो हो सकता है, तो यह दो history थी, पहला history था, कि इसको सिर्फ capital gain purpose के लिए ही choose किया जाएगा, वो हटा दिया गया section से, दूसरा history था, जब AO को, you know, शक होगा about the correctness, completeness, तो ही इसे use किया जा सकता था, वो भी हटा ग गया तो over the period of time, आज क्या बचा है section के अंदर में, section क्याता है, जब भी assessing officer को asset से valuation related issue हो, investment के valuation related issue हो, या फिर किसी चीज़ का fair market value determine करना हो, वो valuation officer के पास जा सकता है, इस value को determine करने के लिए, valuation officer क्या करेगा, valuation officer assessi से information मंगाएगा, क्योंकि उसको भी information चाहिए, तभी तो वो क्या क्या करेगा, valuation निकाल आएगा, तो assessing officer assessi से information मंगाएगा, और उसके basis पे estimated value calculate करके देगा, एक और बात, क्या कोई time limit है, जब तक के valuation officer को अपनी report बनानी है, answer is yes, valuation officer को अपनी report within six month बनानी होती है, from the end of the month in which reference is made, तो जिस महीने में A.O. ने reference दिया, valuation officer को, उस month end से six month के अंदर म अच्छा जी सर, सर मुझे एक और बात बताईए, valuation officer, valuation officer information मंगाएगा, और उस basis पे valuation calculate करेगा, suppose assessi details ही नहीं देता, तो भी क्या valuation officer अपना काम कर सकता है, ऐसा एक सवाल उठा था, और बाद में law को amend किया गया था, सवाल ये था, कि assessi ने information दी ही नहीं, अब जब तक के information नही आती, valuation officer का तो काम रुख गया, तो क्या valuation officer स्यो मोटो basis पे भी, या उसके best judgment के हिसाब से भी क्या ये value निकाल सकता है, और ऐसा एक power section में insert कर दिया गया, जो section अब कहता है, कि पहला information मंगाएगा, तो वो value के हिसाब से information देगा, अगर information नहीं आएं, अगर information नहीं आएं, तो best judgment basis पर भी क्या कर सकता है, valuation निकाल सकता है, ये बात add कर दी गई, insert कर दी गई, तो आईए, bear act पड़ते हैं, bear act के अंदर में कुछ school मिलाकर के points दिये में, वो पड़ते हैं, AO में, करेगा कौन, AO, AO में for the purpose of assessment, या reassessment, assessment करने के लिए, या reassessment करने के लिए, दोन भी जगह यू estimate the value, including fair market value, तो fair market value भी निकालना है, act में जहां जहां पे भी, valuation officer का use किया जा सकता है, so AO में, for the purpose of assessment or reassessment, estimate the value, including fair market value, of any asset, property, investment, and submit a copy of the report to him, the assessing officer may make a reference to valuation officer, whether he is satisfied about the correctness, or completeness of accounts or not, तो पहले एक समय था, जब सिर्फ, जब आपको शक हो, तो ही यह कर सकते थे, लेकिन आज उसके correctness or completeness से कोई लिए इन नहीं है, अगर उसके accounts complete भी है, तम भी ऐसा एक order issue हो सकता है, यह तभी हो सकता है, when assessment is pending office सी बात है, valuation officer can estimate the value of any asset, investment, or property, valuation officer may estimate the value of asset, property, or investment, to the best of the judgment if the assessi do not cooperate or comply with the direction, तो यह हो गया, best judgment assessment by valuation officer, assessi से सबसे पहले information मंगाए गया, दे दिया तो ठीक है, नहीं दिया तो क्या, नहीं दिया, तो वो खुद भी अपने हिसाब से value निकाल सकता है, the valuation officer will send a copy of the report within six months from the end of the month in which reference is made, तो जब भी आपको reference made क्या गया, let's say 15 April को दिया, तो में से May, June, July, August, September, October, 31st October will be the last date, जब तक के वो अपनी report दे सकता है, assessing officer may on receipt of this report of valuation officer and after giving opportunity of being heard, take into account such report in making assessment or reassessment, यह report आने के बावजूद भी उसको किसको refer करना होगा, assessi को refer करना होगा, उसे एक opportunity देनी होगी, कि आप इतना value बता रहे हैं, valuation officer इतना value दे रहा है, और अब बताईए क्या करें, उसको एक opportunity देनी होगी, इसे explain करने के लिए, कि उसने जो value लिया है, और valuation officer की जो value है, यह क्यों अलगा रही है, और accordingly उसके basis पे वो क्या करेगा, assessment करेगा, getting it or not, तो यह आया, valuation officer का part, हमने दोनों भी नहीं लिखा है, हमने 142, 2a बी नहीं लिखा है, और 142, 2a भी नहीं लिखा है, तो यह दोनों हम लोग लिखे देते हैं, आगे बढ़ने से पहले, आईए रजिस्टर में, रजिस्टर में डालिए 142-2-A special audit, special audit. If at any stage of proceeding, give direction for special audit after approval from CCIT oblique CIT, audit shall be done by CA, nominated by CIT oblique CCIT. Third, audit is mandatory, whether he has previously done audit or not. Fees of audit shall be determined by CIT and paid by central government. audit report must be provided within time limit, provided in order. A O may also extend the time, but aggregate period shall not exceed 180 days. The aggregate period shall not exceed 180 days. non-compliance, attract, penalty 10,000 rupees. based judgment assessment under section 144, prosecution search order under section 132. section 142 a, valuation officer. You may make a reference to valuation officer at any stage of proceeding to determine the the value including fair market value of any assets, property or investment. Valuation officer can call information and provided by a CAC. Valuation officer can provide information, information, but not provided by a CAC. He will value on the basis of records . He can and determine value to the best of his judgment, maximum within six months from the end of of the month in which reference is made. Note, valuation oblique fair market value can be determined for any head of income, not just capital gain. not just capital gain. . झाल झाल इतना भी आप लिख देंगे तो काफी हो जाएगा यही आपके फ्लो चार्ट भी बन गए यही आपके शॉट नोट भी बन गए वापस से शॉट नोट के उपर मत बैठना या फिर मांग लिजए आप लोग मैं तो आप सबसे पहले चारा हूँ कि आप लिखो क्या होता है कु अब आपको इतने सारे वर्ड्स दुबारा पढ़ने की जरत नहीं यहां पर आतर के आप रिवाइस करोगे तो भी चलेगा या मान लोग कोई नहीं लिख रहा होगा तो आपको जो मैं सूपर थर्टीफाइड की बुग दे रहा हूं फास्ट्राक बुग दे रहा हूं कर दिया है तो एक्जाम से पहले आप क्या कर लोगे सूपर समरी अगर मैं तीन बुक का कंपाइलेशन बता हूं जब आप पहली बार में साथ रीड कर रहा है आप पूरा का पूरा बैर आक्ट पढ़ रहा है ठीक है जब आप दूसरा रिविजन करे जो हमने लिखाया है ब सेक्शन परलिये प्रहू कौन से दो सेक्शन परलिये 142 242 और 119 वापस से आते हैं सके उपर चार्ट के उपर सबसे पहले क्या होगा से अ्दर . कि इसके बाद देखेंगे कि क्या assessment होने वाला है या assessment नहीं होने वाला है यह अगर अगर assessment रूटाता है तो उसको क्या लगेगा information लगेगा 14211 के तहत वो return बर्वाएगा या फिर 14212 के तहत वो आपसे information कॉल करेगा information मंगाने के बाद वो उसको क्या करेगा audit करेगा और फिर देखेगा कि क्या उसे समझ आ रहा है या नहीं आ रहा है अकाउंट्स अगर नहीं समझ में आ रहे हैं तो उसके पास दो पावर है एक वो कुछ लोगों के केस में और हायर अथॉरिटी से पावर लेके दूबारा से ऑडिट करने बोल सकता है हैंस 142 A हो सकता है या फिर हो सकत है कि वो कुछ जगा पे अकाउंट्स बिल्कुल सही है मुझे सिफ वैल्यूएशन में प्रॉब्लम है तो वैल्यूएशन ऑफिसर के पास भी जा सकता है रजिस्टर वैल्यूएशन ऑफिसर के पास जा सकता है बोल सकता है जजमान मुझे क्या निकाल के दीजे वैल्यूए एक assessment का रास्ता प्यार वाला 143.3 रेगूलर या स्कूरूटिनी assessment या आप याने मान लीजे आप लोगोंने section के compliance नहीं किये, return नहीं भरे, so on and so forth, तो best judgment, याने assessment के कुल मिला के दो बात, एक प्यार से जहां आप cooperate कर रहे हैं, assessing officer के साथ 143.3 खुब जमे का रंग जम मिल बेटे सकता है, ये दो assessment के power है, लेकिन, लेकिन, आपको मैं पहले कुछ याद दिरा दूँ, अगर उसको regular assessment करना है, तो आपको notice देना होगा 143.2 के अंदर में, और अगर उसको 144 करना है, तो आपको issue करना होगा, show cause notice, उसको क्या करना होगा, issue करना होगा, याने either of the case, या तो 143.2 क के निचे आप दिखेगा, notice under 143.2 देना जरूरी है, और यही 144 के निचे लिखा होगा, best judgment assessment का, show cause notice देना है, याने in any of the case, आपको उसे notice तो देना ही है, सर notice मतलब क्या, मैं आपको बताता हूँ, सर notice कैसे देना है, मैं आपको बताता हूँ, सर notice की validity क्या होगी, बताता हूँ, सर notice नहीं दिये तो क्या होगा, ऐसे अनेको सवाल आपके मन में आ रहे होगे, और इन हरेक का जवाब आपको income tax न लिखा है, हाँ, ऐसे 500 सवाल आपके मन में आ रहे होगे, इन 500 सवालों का जवाब आपको income tax न लिख करके दिया है, मैं बताऊंग आपको इन सभी सवालों के जवाब पर पहले आप यह समझ लिजे कि नोटिस देना जरूरी है अच्छा जी सर सर नोटिस को आसान शब्दों में आप समझा सकता हूँ अगर मुझे आपको बुलाना है तो मुझे आपको इन्विटेशन देना होगा जैसे शादी में अगर आपको मुझे बुलाना है तो यह प्रोग्राम उंगे और यहां यांना थीक उसी तरीके सा समीृ होता है नोटेस में आपको बुलः में वर बहं से कुछ इनफ्रमेशन पूछी जाती इपंडिंग इन्फर्मिशन पुछी जाती हैабат आपको बुलाई जाता है जैसी लेकर आना यह लेकर आना मतलग जो notice हो ता है, उसके अंदर में लिखा होता है, कि आपको आतेवक्त क्या करना है या आपसे क्या रोड की जा रही है, सबसे पहला, notice को भेजने के तरीके के उपर कानून बना, आप सीधा notes के अंदर में आगे आईए, notice को भेजने से related कानून बना, page number 14 पे आईए, page number 14 पे आईए, notice कैसे भेजी जाएगी इसके उपर कानून बना, यह कानून क्यों बना, उसका एक तरीका था, पहला, मैं अगर old time से section की history में आऊ, तो, तो ऐसा था, कि सबसे पहले जो notice दी जाती थी, वो in person आतर के बोल दिया जाता था, हमारी भारत के संस्कृती थी, किसी ने आतर के प्रेम से कुछी बोल भी दिया, तो हम तो मान जाते थे, आज भी अगर कोई दोस्त प्यार से बोल द कुछी तरीके से, तो पहले एक जमाना था जब आपको बुलावा आता था और आप चले जाते थे, सिफ कम्यूनिकेशन था, इन्विटेशन कार्ड लेटर ये वो सब कुछ नहीं था, पट कुछ असेसी ने कहा कि हमें तो, मदब जब उनको आये, और बोल दिया कि आपको देखिए, नोटीस एक ऐसी चीज़ होती है, जिससे क्लाइंट की सबसे ज़्यादा फटती है, आपको भी पता है, कि अब क्या होता है, नोटीस कई प्रकार की होती है, 1431 भी आता है, इंकम टैक्स डिपार्टमेंट से, जो सिफ बताता है कि आपका रिटन प्रोसेस हुआ ह उसको लगता है इंकम टैक्स की नोटीस आगे, अगर पहले बार में देखेंगे, मान लीजे सुबह सुबह आदमी बिलकुल उठा ही है, इतने में स्पीड पोस्ट वाला आया, लीजे साब, आदमी बहलता है क्या आया है, ओ इंकम टैक्स का नोटिस, आप पूछते हो, किस हैं ऑने मैं मैं में मिन नम विबेक करते हैं तो जब उसने बो बनाना पड़ा न फसके बोला जा सकता है, पहला या तो आप उसको औरली कम्यूनिकेट कर दें हूँ, आपके सामने तो और तो आप информativा कर सकते हैं, तो उसको भाकाइदा आप एक लेटर भेजने, लेटर उफ कम्मुam drug cm तो फिर क्या हुआ, उसको लेटर उफ कम्मुदी किशन देना शुरू किया ग तो civil court क्या करता है वहां पे वो चीज paste करके आ जाता है मतलब उसके gate के ऊपर paste कर देता है आपने देखा होगा ना कई जगह पे gate के ऊपर notice लिका पाता है तो वो notice paste कर देता है पर यह चीज का power act के अंदर में नहीं था बाद में क्या किया गया इसको ascent मिला court के through और act के अंदर पे जाके जैसे आपने municipal tax pay नहीं किया तो आपके घर के बार क्या हो जाएगा एक notice आजाएगा मस्त ही आदमी का मुनसिबल टैक्स बैपाकी है अगर नहीं दिया तो हम civil court के तहट action ले लेंगे फिर हुआ यह कि कुछ cases में income tax department ने courier किये civil post ना करके post office से courier किये असेसी ने इसको object किया कहा courier तो यह कोई mechanism ही नहीं है law comment किया गया post office के बाजु कुरियर वर्ट भी डाला गया 2000 में dot com boom आई dot com boom के बाद emails शुरू हुए इमेल के ऊपर नोटीस भेजी गई पर email पर आपने भेज तो दिया आप अपना law update करना भूल गया फिर असेसी ने यह नोटीस को भी valid नहीं माना असेसी बुला नहीं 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 आप email पर कैसे दे सकते आपके law ने तो clear cut लिखा था या तो post office पर बेजना या तो कुरियर से बेजना या तुम्हें को इन परसन मुलना या मेरे घर पर आके बाहर नोटीस लगाना इन में सो कोई मोड अपने नहीं किया यह तो गलत हो गया information technology act आया information technology act ने एक लाइन कह दी वो लाइन थी कि अगर कोई भी चीज जो आपको physical form में देनी है अगर यह electronic form में दी भी गई तो भी इसकी validity होगी असेसी कहता है कि देखिए हम information technology act को नहीं मानते है आपके income tax में ऐसा कुछ लिखा है क्या नहीं लिखा है नहीं चलेगा accordingly section 282 फिर एक बार amend लुआ और amend करके अब वो कहा कि हां भी या अब email भी रहेगा तो भी चलेगा कोई problem नहीं है इसके अलावा असेसी future में ऐसे कोई तकलीफ ना दे इसके लिए उनने लिख दिया इसके अलावा board कोई भी method बोलता है वो method के थूरू शुरू हो जाएगा तो आप देखिए आज जो notice आती है आपको या other कुछ आता है या आपको किस तरीके से आ सकता है या आपको you know mobile message के थूरू आ सकता है और मैंने जहां तक सुना है जिस तरीके से आपके आज आपको टिकेट बुक करते हैं तो WhatsApp पे भी आपको communication आते हैं अगर आप ICICI bank देखेंगे तो वह आपको WhatsApp भी करते हैं अगर कुछ deposit हुआ या withdraw हुआ तो ऐसा एक बात चल रहे है कि income tax में भी WhatsApp का एक mechanism लेंगे suit लिया जाएगा जिसके दयात हर एक को income tax का notice अकर देना है तो WhatsApp भी कर देंगे विकाज यह सबसे ज़्यादा चलने वाला as of now communication system है तो ऐसा भी कुछ हो सकता है लेकिन law ने इसके लिए पहले से तैयारी करके रखे है उन्होंने अधर electronic mode word डाल रखा है तो सबसे पहले बात करते हैं section 282 notice किस तरीके से दिया जाता है चाहे वो कोई भी notice हो income tax department का जो भी notice होगा साथ ही साथ में 1st October 2019 की कोई बात याद दिरा देता हूँ कोई भी notice जो आएगा इसके ओपर दिन नंबर लिखा mandatory होना चाहिए document identification number लिखावा mandatory होना चाहिए अगर document identification number उसके ओपर लिखावा नहीं ह जा सकता तो 282 देखते है service of notice exam point of view से बिल्कुल काम का नहीं है but law तो है और मुझे तो पूरा ही पढ़ाना है the service of notice summon, requisition, order या any other communication under this act कोई भी order summon या order notification, summon कुछ भी होगा जो इस act के अंदर में होगा may be made by delivering or transmitting the copy thereof to the person named therein उसको deliver किया जा सकता है या electronically transmit किया जा सकता है deliver और transmit दो word डाले गए है यहाँ पर deliver या तो उसको घर्व address पहुचाया जाए या उसके communication method पहुचाया जाए transmit किया जाए by post और courier service जित्ती पार्ट को highlight करूंगा बस उत्तो पहला court से किया जा सकता है courier service से किया जा सकता है जो board ने क्या कियोगी approve कियोगी right तो DTDC is the courier जो च stock exchange पे आपको भी stock market में बड़ा interest होगा मेरे यसाफ से मेरे को बहुत है और मैं daily रहता हूँ मैं equity में भी रहता हूं कॉल पूट में भी रहता हूं और मैं features में भी होता हूं commodity में थोड़ा बहुत इंटरस्ट है पर commodity मेरे जाला नहीं है बट हाँ मेरे हिसाफ से अगर आपको शायद नहीं ले रही है तो उसमाँ भी खोले तो चलेगा अब्जेक्टिव यह नहीं कि कौन कहां अकांट कोना अब्जेक्टिव ए ट्रेड किसे करना तो किसी के पास भी ओपन कर ले और मेरे इसाब से आपने चालू करनी ही चाहिए आप फाइनल में है और अपन कॉमर्स ट प्रोट्फोलियो है तो प्लीज इस बारे में दिमाग्स मत लगाई कि मेरे प्रोट्फोलियो कितना है बस इतना समझ लिए कि एच्छा सा है इन सच मैनर आज में भी प्रोवाइड़ेड बाइद बाइद कोड़ आप सिविल प्रोसीजर यह क्या होता है घर के बार जो एड प्रोवाइडिड बाइड रूल्स इन्होंने अपना गेम सेफ कर ले अब इसके आगे मोड अव कम्मिनिकेशन कुछ भी हो सकता है बोड को सिर्फ और सिर्फ एक रूल निकालना है गेम वर बोड में एक रूल्स प्रोवाइडिंग फॉर एड्रेस इंक्लूदिंग एड्र और एलेक्तरोनिक तो मेल और एलेक्टरोनिक मैसेज तो विच कम्मिनिकेशन में भी डिलिवर और ट्रंस्मिटर तो भी या रूड रूल्स भी निकाल सकते इस रिलेटेड जहां पर इन्फरमेशन आपको या तो में जुआएगी या तो मैसेज के थीथरू प्रोवाइड किया जाएगा तो यह तरीका है information provide करने का notice provide करने का या कोई भी समन provide करने का second है 282A authentication of notice और other documents जड़र समझे यह law क्या कह रहा है यह law उस time पर लाया गया था जब कई बार fake notices भी बनती थी yes or no notices चले जाती थी तो इस time पर क्या किया गया कुछ जगह पर कुछ notices में authentication वाली बात कही है authentication करना मतलब क्या यहो को उस notice के उपर in person sign करना होता है या electronically इसे डियसी के थुरू या other चीजों के थुरू authenticate करना होता है अब जैसे ICAI ही आपको communication भीचता है तो उस पर blue color का देखना निच्छ एक signature होता है निच्छ लिखा होता है this is a computer generated this is a computer generated signature and it will be treated as valid तो बिल्कुल उसी तरीके से आपको अगर कहीं पर law में लिखा है कि notice authenticate करना है तो जब तक कि वो note authenticate नहीं की जाए या तो physical sign या computer जैसा भी जो बोडने rules बनाया होंगे जब तक कि इस पर authentication ना हो तब तक कि notice valid नहीं मानी जाएगी और by default में ऐसा होता है in fact अगर आप देखेंगे जो notification आते हैं जो circular आते हैं वो भी appropriately signed होते है so where this act require, where this act require or other document required to be issued by any income tax authority such notice shall be signed and issued in paper form or communicated in electronic mode by the authority in accordance with the procedure as may be prescribed तो जहाँ जहाँ act में clear cut लिखा है तो जहाँ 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 act ने बहुत clear cut लिखा है वहाँ तो यह करना ही करना है every notice or other document to be issued, served or given for the purpose of this act by any income tax authority shall deem to be authenticated in the name and office of designated authority is printed, stamp or otherwise written on तो जब भी कोई notice issue होगी किसी व्यक्ति के नाम पे अगर उसके signed भी है और electronic तरीके से भी दिया है तो यह मान लिया जाएगा उसके office में उसके through ही issue की गई है तो अगर उसके ना करके मान लिजे वो बोलता है secretary को कि आप अपनी sign करके दे देजे तो उसके office से ही issue हुई है ऐसा मान लिया जाएगा for the purpose of this section a designated income tax authority means any income tax authority authorized by board to issue, serve or give notice or other document or after authentication इसका meaning क्या है मैं आपको बताता हूँ देखे आज जो intimation या notice जाती है यह online जाती है income tax जो यह notice देता है यह online जाता है तो वो authority भी अगर भेज रही है right CPC Bangalore वो authority भी अगर भेज रही है तो यह मान लिया जाएगा कि मेरे तरफ से आया है इस बात का इन्होंने approval ले जरूरी नहीं in person मैं हमेशा करू अगर मैंने अपने power किसी और को भी दिया और वो notice issue कर रहे है तो यह मान लिया जाएगा कि यह notice मेरे तरफ से ही आया है So 282 was talking about how notice is given 282a talks about if authentication is required it needs to be authenticated Now if I do not authenticate it but I have given my power to somebody else and he send the notice after authentication it will be deemed that I have sent you this particular information Simple सी बात है माली Example review से काम का बिलकुल काम का नहीं sir कोई बिलकुल यह काम का नहीं है तो आप register में जाहिए इस पर लिखने में भी time हम बेस नहीं करेंगे register पर जाहिए लिखिये 282 manner of giving notice सीधा लिखिये refer page number जो भी page number होगा वो जैसा कि मैंने कहा अननेसेसरी जगवों पर बिलकुल अपनी एनरजी को वेस्ट मत करो 282 A authentication of notice अगेन निच्चे आईए लिखिये refer page number dash देखिये मेहनत वहां कीजे जहां सच में जरूरी है अब जो section काम के है important है वो हमने लिख दिये जहां काम नहीं है फोकट में अननेसेसरी एनरजी वेस्ट नहीं करनेगा देखिये, कि एले, जो हमने, तो झाले, नहीं करो झाले, टेखिया। चाले, नहीं को धनेयोगे . रिटर्न एट्सेट्रा नॉट टू बी इन्वालिड उन सेर्टन ग्राउंड्स अंडेस्टाइंड यह क्यों किया गया था यह लॉल आने के बीचे बहुत स्पेसिफिक तरीका था 292b कुछ याद आ रहा है कि बेटा मैं सेक्षन वहां पढ़ाऊंगा जहां काम का है अब नॉटेस नाम का कोई भी कंसेट पढ़ने से पहले आपको पता हुना चाहिए नॉटेस बेचते कैसे नॉटेस में कही जगह पर अथेंटिकेशन होता है क्या नॉटेस कब वालिड होगा कब इन्वालिड होगा यह सारी बात है आपको यहीं पढ़ने की ज़रोत है इसलिए यहीं डाली गई है 292B क्या कहता है 292B पहले इसकी हिस्ट्री सुन लीजे क्यों यह सेक्षन आया उसके पिछे का लॉजिक समझ जाएगा तो आपको बहुत इसलिए समझना आ जाएगा हुआ यह कि कुछ जगव पर ऐसा किया गया कि नोटिस था नोटिस जो पहले निकलते थे वह यूमन राइटिंग में निकलते थे अब राइटिंग में लिखते वक्त कई बार ऐसा हो जाता था कि उसके अंदर में एड्रेस मिस्टेक हो जाता था पहले बहुत स्पेसिविक कोई invalid declare कर देता था ये कहके कि जब notice ही सही नहीं है तो assessment सही कैसे हो सकता है जब आपका notices ही नहीं है तो आपका assessment सही नहीं हो सकता और इसी के लिए ये पूरे assessment का कोई logic ही नहीं है और वो इस तरीके से अपनी liability को avoid करने की कोशिश करता था income tax department बोलता था कि यार एक error के वज़े से एक error के वज़े से अगर पूरा का पूरा assessment invalid होने लग गया तो ये तो गलत हो जाएगा और इस case इसलिए एक section insert किया गया 292B ताकि technically देखा जाया तो these sections are in the favor of department only बिल्कुल सही सोच रहे हैं आप इस sections are in the favor of department only जो department को power देता है कि अगर notice या assessment या इस तरीके से कहीं पे भी कोई error हो गया हो कोई omission हो गया हो इसका मतलब ये नहीं है कि वो क्या हो जाएगा invalid हो जाएगा by reasons of that error या omission ऐसा नहीं है कि वो invalid हो जाएगा पूरा का पूरा ही issue so no return of income मैंने इसको short कर दिया है no return of income assessment notice summon और any other proceeding सब कुछ कवर कर लिया साहब इनन notice summon assessment कुछ भी नहीं छोड़ा in fact ये section ये भी बोलता है आपके return में भी कोई गलती हुई होगी तो हम accept कर लेंगे साहब कोई problem नहीं हम इसको लिए हम ये नहीं बोलेंगे कि return valid हो जित्ता हमारे लिए उत्ता आपके लिए भी मतलब आपने अगर address गलती से गलत डाल दिया नाम लिखने में spelling mistake हो गई vijay की गया vijay हो गया टांड कर तो है आपका हम इसमें आपका दोश नहीं मानेंगे हम accept कर लेंगे चलो कोई problem नहीं और उसके आगे अपनी पूरी लाइन लगा दी नो रिटन असेस्मेंट नोटिस समन अधर प्रोसीडिंग फर्निश्ड और मेड और इसूड और टेकन और परपर्टेट तो हैव बिन फर्निश्ड जो फर्निश किया गया इसू किया गया डिपार्टमन के दरफ से लिया गय आप से या जो इसू करने वाले इन परसेंस तो प्रोविजन अफ इस एक उसके अंदर मिश्टेक है नाम लिखते गलत लिख दिया वी आई जे आई एवाई एक तो मेरा ही बताता हूं मैं आपको मैं स्पेलिंग इस ए आर डी ए मेरा सरनेम का स्पेलिंग पट दो बार इंकम टैक्स के तरफ से नोटिस में यह गलती हुई है क्या क्या उनने पता है पहला तो लिखा विजय शार्दा अब यह एक्सेंट का प्रोब्लम है मतलब जो अगर आप बोलेंगे इस्टन साइड के लोग होते हैं वह विजय में बोलते हैं बिजय बोलते हैं मतलब मेरे कई स्टूडेंट कॉल कता के हैं वह बिजय बोलते हैं और यही जब वह बच्चा इधर आता है यूपी बिहार के तरफ आता है या हिमाचल के तरफ आता है वह स्टूडेंट वह बोलता है वह बिजय श defect का मतलब क्या है मान लीजे यह जो notice आया यह गिल्ला आया यह थोड़ा सा फट के आ गया because of certain defect इसको आप invalid declare नहीं कर सकते कि भी यह नहीं में को notice एक दम कड़ा पेपर पहीच है defect it's a normal defect और omission in such return assessment notice or anything else proceeding if or any other proceeding if any someone or other proceeding is in substance and effect in confirmative with or according to the intent or purpose of the act तो सर अगर यह चीज रिटर्न assessment इसके अंदर में कोई mistake हो जाता है कोई defect हो जाता है या कोई omission हो जाता है मान लीजे मान लीजे omission का मतलब क्या मान लीजे विजय सारडा लिखा है अगर मैं मेरी बात कुरूआ है बिलॉंग तो हमारा joint family हो बहुत बढ़ा है तो ऐसे cases में क्या होता है विजय दो है या जैसे आप मेरी sister ही देख्या मेरी लड़किया है दोनों का नाम अदिती है तो अब क्या हो जाता है दोनों का नाम अदिती होने के कारण अब क्या होता है दूनों के डाड का नाम तो अलग होगा पर नोटिस के अंबर में क्या आता है अधिती मालूख तो ऐसे केसस में क्या होता है कि बीच का नाम अपने काट दिया तो डज नॉट मीन्स कि छोटा सा ओमिशन आपका पूरा का पूरा इन्वालेट डिकलेर कर देगा क्योंकि उसके साथ साथ क्या होता है आपका पैन नंबर भी आता है इसलिए नोटिस जब आप देखेंगे तो असेसी का नाम भी लिखा होता और नोटिस भी लिखा हो रहा है तो यह इन्वालेट डिकलेर नहीं होगा 292B बस इतना सही कहता है कि यह डिपार्टमेंट को संद्रक्षन देता है कुल मिला करके आपको लिखना चाहिए का बिल्कुल नहीं 292B लिख दीजे सिधा-सिधा र 292B notice of demand to be valid in circumstances अगेन एक और पावर एक और संद्रक्षन मैं कहूंगा इसे एक और पावर एक और संद्रक्षन किसे यह डिपार्टमेंट को ही मिला मान लिए यह कहते हैं कि अगर असेसी ने आपको नोटिस सही ढंग से नहीं इसू हुई पूरा assessment ही invalid इस बारे में हम discussion नहीं कर रहे नोटिस तो issue करना ही होगा लेकिन notice issue होने के बाद notice not served upon him मतलब notice issue तो हुई उसको नहीं मिली पर असेसी ने क्या कर दिया cooperate कर दिया department के साथ ऐसे केस में वो बोल रहे हैं बाद में assessi preclude नहीं कर सकता कि मेरे को तो notice सव नहीं की गई थी अगर assessi को notice properly serve नहीं हुई फिर भी assessi ने cooperate कर लिया इसका मतलब assessi या फस गया वो बोलते है ना खुदी कुलाडी के उपर पैर रग देना बस बिल्कुल वही situation है साहब याने assessi क तो अगर notice issue हुई proper serve नहीं हुई पर उसने cooperate कर लिया बाद में वो यह नहीं बोल सकता कि मेरे को तो notice ही नहीं मिली थी notice मुझे serve ही नहीं हुई थी proper manner में नहीं दी गई यह सब नहीं हो सकता आपने cooperate कर लिया मतलब आप काम कतम हुए notice सिर्फ आपको communicate करने के लिए होती है कि आपका assessment open हुआ है आपने cooperate कर लिया मतलब आपके धन में आगया आपको बार-बार बताने की कोई ज़ुरत नहीं है वह होता है ना हमारे कई relative होते हैं हमको तो बुलाया ही नहीं गया था हमको तो कोई call ही नहीं आया था पर वो तो रिष्टा है तो आना पड़ा जब आपको एक मिनट पहली बात मेंको बड़ा गुस्सा आता है सब लिटरल सेंस में मेरे को बड़ा गुस्सा आता है मैं relative से पूछता हूँ जब आप relative है तो आपको क्यों इन विटेशन की ज़र होते हैं है कुदा सकते हैं दूसरी बात अब आ गय तो रो क्यू रहो आप आ गया ना अब रोने का क्या सवाल उठता है, फिर रोने का नहीं, तो the point is, पहला, situation समझना, इस section को समझने से पहले, पहला, आपको notice ही नहीं दिया, notice नहीं दिया, पुरा assessment invalid, ये पक्की बात, notice दिया, proper serve नहीं किया उसके उपर, not served upon him, let's say notice issue हो गया था, उसको receive नहीं हुआ, but somehow he got communication, कि भिया उसका assessment चालू है, वो आया, cooperate करना शुरू कर दिया, game over, अब वो इस बात को preclude नहीं कर सकता, दूसरी बात, मान लीजे, assessi का notice तो issue हुआ, उसको communicate भूआ हो, cooperate भी कर रहा है, लेकिन जो notice received हो, after the time हुआ, department notice issue कर चुका था, receive उसको after time हुआ, but assessi cooperate कर चुका है, ब manner of notice हमने 282 में देख लिया था, उसके अलावा एक proper manner के through नहीं हुआ, let's say, AO assessi को जानता था, और उनके बीच का middle friend भी था, उसने middle friend को बोल दे, उसको बोल दे, उसको बोल देना है, ऐसा-ईसा कुछ उसको खिलाफ open हुआ है, आ जाना, right, assessi को पता चल गया, assessi आ भी गया, cooperate भी कर रहा है, बाद में वह यह नहीं कह सकता, था कि तुमने तो मेरे को क्या नहीं कहा, ना direct आके बोला, ना इसके through बोला, ना उसके through बोला, एक बार notice issue हो गया, और आपने cooperate कर दिया, बाद में आप यह नहीं बोल सकते, में को सही तरीके से नहीं दिया गया, सही टाइम पे नहीं गया, सही मैनर में नहीं दिया गया, चेक किजेगा, where the assessi has appeared in any proceeding, what देखेगा, where the assessi has appeared in any proceeding, or cooperated in any inquiry relating to assessment or reassessment, it shall be deemed that notice under any of the provision of this act, which is required to be served upon him, has been duly served upon him, तो एक बार assessi नहीं cooperate कर दिया, किसी भी assessment या inquiry के basis पे, और यह मान लिया जाएगा, कि उसको notice मिली है, has been served upon him, in accordance with the provision of act, and such assessi shall be precluded from taking any objection, बाद में वो कोई objection नहीं ले सकता, उसने कुद में cooperate किया है, बाद में नहीं ले सकता, that notice was not served upon him, notice not issued on time, notice served upon him in an improper manner, तो यह जो नखरे है ना, यह नखरे दूर रखने होंगे, आपने cooperate कर लिया, काम खतब हो गया, provided that nothing contained in this section shall apply, where the assessi has raised the objection before completion of assessment, याद रखिए, हाँ, assessment complete करने से पहले, उसको कोई objection देना है, तो वो दे सकता है, कि भीया, मुझे, इस तरीके से नहीं दिया गया था, उस तरीके से नहीं दिया गया था, लेकिन यह तब ही हो सकता है, एक बात यहाँ पर जरूर लिखके रखे, if notice is not issued, issue ही नहीं की, assessment not valid, notice तो issue करना पड़ेगा, सर्व हो या ना हो, यहीं से हमें एक और बात के उपर discussion करना होगा, आगे बढ़ने से पहले, done, sir, लिखके रखेगा, notice issue, notice serve, notice issue कई जगह पे आपको word लिखेंगे, notice issue और कई जगह पे लिखेंगे, serve, notice serve का मतलब है, it should be received, जहाँ आपको लिख दिया served, इसका मतलब है, यह आपको receive हो जाना चीज़, जैसे अगर आपको यह word लिखाओ law के अंदर में, this notice must be served in 6 month, इसका मतलब यह notice 6 month में issue भी हो जाना चीज़, और आपको receive भी हो जाना चाहिए, अगर issue within 6 month हुई, और received beyond 6 month हुई, जबकि law में clear cut serve लिखा है, यह notice valid नहीं मानी जाएगी, जहाँ पर issued word लिखा है, it must be issued in time, जहाँ पर issued word लिखा है, यह notice valid हो जाएगा, अगर notice 6 month के अंदर में issue हो गया, फिर आपको receive कभी हो, अच्छे कोई लिन लिन नहीं है, समझे में आरीवा, तो issue और served, यह दो वर्ड आप धन में रखेंगे साब, done sir, done sir, तो यहाँ पर notice आपको देना ही पड़ेगा, वहाँ पर not served word लिखा है, तो notice अगर issue ही नहीं किया, तब तो completely invalid, इस बारे में हम कोई discussion नहीं कर रहे है, फिर आते हैं 292C, power to withdraw approval, समझे ही क्या power है, यह technically एक power है जो government या board exercise करता है, यह से भी section है, बिल्कुल मतलब कोई काम का नहीं है, बढ़ हाँ आप जब आज पहली बार पढ़ रहे हैं, तो आज basics में पढ़ लिजे पूरा, यह ऐसा है कि मान लिजे, commissioner of income tax को किसी भी तरह के charitable या religious trust को approval देने का power है, कि आप किसी भी charitable और religious trust subject to certain condition आप क्या कर सकते हैं, उन्हें approve कर सकते हैं, ऐसा एक power उनको दिया वा है, Now the point is, अगर central government और board चाहे, तो यह जो power उसको दिया गया है, यह power उससे छीन भी सकता है, मतलब अगर central government order निकाल दे, कि boss अब CIT क्या नहीं करेगा, power नहीं देगा, और अब यह power JCIT के हाथ में होगा, या CCIT के हाथ में होगा, तो ऐसा कोई power निकाला जा सकता है उसके हाथ से, यह लिखावा है, section 292C, power to withdraw approval, तो approval देने का कोई power होगा, तो वो withdraw किया, जा सकता है, ऐसा एक section यहाँ पे कहता है, So where central government और board, or any income tax authority, who has been conferred by the power under the provisions of the act, to grant any approval to the assisee, central government और board may notwithstanding the provision, to withdraw such approval has not been specifically provided in the provision, withdraw such approval at any time, provided the central government or the board, or income tax authority shall, after giving a reasonable opportunity of showing cost against the proposed withdrawal, withdraw the approval after recording the reason of doing so, हाला कि ऐसा कोई भी power उसके हाथ से छिनने से पहले, opportunity of being heard देना क्या हो जाएगा, mandatory हो जाएगा, So, अगर हम देखें, तो 282 से ले करके, यहां तक 292 C तक के हमने जितने भी section पढ़े हैं, अब तक यह बिल्कूल काम के नहीं है, इस पे ना लिख के time waste करना, ना बाद में revision करते हो ते तना time waste करना, यह एक बार भी आपने पढ़ लिया, तो काफी हो जाएगा, एक्जाम में यह पूछते भी नहीं है, और जनरली आता भी नहीं है, तो 292 W and 292 C, refer notes, page number dash, इतना लिख दीजे, game over, है, अच्छा जी सर आई ये 288 पे चलते हैं बिल्कुल काम का नहीं है section और सिर्फ और सिर्फ relevant provision इसकी हम लोगों मैंने कवर करिये 288 बहुत बड़ा सिक्षन है अपीरेंज और ठर्राइज रिपेसेंटेटिव मैंने 285 छोड़ावा है आ जाओंगा उसके उपर क्या कहता है क्या जब भी आपको किसी असेस्मेंट के अंदर में आना होगा या आपको बुलाया होगा तो क्या जरूरी है कि आप ही जाए या आपके वियाव पे कोई और जा सकता है हमने ओफिसेस के अंदर में देखा है कि हमारे वियाव पे कोई भी जा सकता है बस उसके लिए क्या जरूरी है एन ओसी जरूरी है किसी भी परसन का जो जिसने हमें और थराइज किया वा है तो बस उसी एंगल के उपर में लिखावा है असेसी को छोड़ करके 131 क्या है समन है समन क्या होता है समन मतलब कोर्ट का एक और जिसको बुलाया जाता है वही आता है अब तक ऐसा होता था कि कोर्ट जब भी बुलाते तो सलमान खान न जाकरके उनके एड़ोकेट चले जाते थे लेकिन जोदपूर कोर्ट ने तीन बार सलमान खान को समन इशू किया कि वो नहीं चलेगा आपको ही आना है गवाई के लिए तो समन मतलब क्या होता है जब भी समन इशू होजा है फिर इन पर्सन आना पड़ता है फिर रिप्रेजंटेटिव नहीं चलता तो अगर किसी को लगता है यहाँ पर लिख दीजे समन रिक्वायर परसनल अटेंडेंस ओनली समन रिक्वायर परसनल अटेंडेंस ओनली इसलिए समन को छोड़ करके हर उस जगह पे जहां पे आप income tax authority के सामने जा रहे हैं या फिर income tax appellate tribunal के सान में जा रहे हैं तो जरूरी नहीं आपको जाना है आप क्या करते हो सामने वाले से NOC लेते हो और authorized representative बोल के खुच जाते हो यह officers में आपके द्वारा दिखा गया एक बहुत normal provision है for the purpose of this section authorized representative means a person authorized representative में कौन-कौन हो सकता है means a person authorized by the assessee in writing to appear on or before him in writing का मतलब क्या है NOC of client client का NOC लिया जाता है कौन-कौन हो सकता है being a person related to assessee यह कौन हो सकता है सीदे शब्दों में मेरा relative हो सकता है जरूरी नहीं है मैं नहीं जा रहा हूँ मेरा relative कोई चले जाए कोई problem नहीं है officer of scheduled bank with which assessee maintains a current account और has a regular dealing तो मेरे जगा पर कोई scheduled bank का officer भी जा सकता है जहां पर मेरा current account है या फिल मेरी regular dealing है legal practitioner मेरा क्या जा सकता है advocate जा सकता है accountant accountant मेरा chartered accountant भी जा सकता है a person who has passed any accountancy examination recognized in this behalf by the board यहां पर accountant जो होते है not chartered accountant बट accountant जो recognized किया है वो भी जा सकते है any person who acquires such educational qualification as may be prescribed central government क्या करता है board कुछ education qualification दे सकता है अगर वो education qualification आपके पास है तो आप उनके भी आप पर जा सकते हो any person before coming into force of this act in union territory दादरा, नगावेली, गुआ, दमन, दिू, पॉंडिचरी attend before income tax authority in the set territory on or before any assesee otherwise then in the capacity of an employee or relative तो कोई भी person आ सकता था in specific territories के अंदर में union territories के अंदर में कोई भी person जा सकता था otherwise then by employee और उसका relative छोड़ करके कोई भी person जा सकता था इन जगव पे, कोई काम का नहीं other person who immediately before commencement of act was an income tax practitioner इस act के चालू होने से पहले अगर कोई भी income tax practitioner था वो भी जा सकता है, अब ये भी कोई काम का नहीं इसमें आया है amendment क्यों लाया गया amendment, मैं वो भी बता देता हूँ sir ये amendment लाना बहुत ज़्यादा जरूरी था और इसलिए भी ये आया है अगर कोई भी assessi IBC के अंदर में जाता है insolvency, bankruptcy, code के अंदर में जाता है तो उसके भी आप पे फिर हर जगह क्या होता है इनको जाना पड़ता है adjudicating authority को जाना पड़ता है अब problem ये हो रहा था who can represent में कहीं पे भी adjudicating authority लिखावा नहीं था इसी के लिए क्या किया गया एक और add किया गया any other person ये word missing था है यहाँ पे अब क्या किया जाता है बोड क्या कर देता है प्रिस्क्राइब कर देता है एक सीधा सीधा order issue करके और अब प्रिस्क्राइब अगर आप मेरी पिछली बुक देखेंगे आपके किसी सीनियर नहीं या जिसने भी आपको रिफर किया होगा आप उसकी बुक देखेंगे तो ये section आपको वहाँ पे दीखेगा भी नहीं and since it was an amendment हमने उसको यहाँ पे लिया वाए तो any other person as we prescribe इसलिए मैंने आपको reason भी लिखके दिया this is amendment because of the IBC Insolvency bankruptcy code Insolvency bankruptcy code के अंदर में adjudicating authority जाता है और इन में से ना वो कोई relative होता है ना कोई legal practitioner होता है ये वो कोई भी category में नहीं आता इस legal law में एक और word लाना जरूरी था और वो था any other person as may be prescribed तो ये एक amendment हुआ है finance act 20 के तहत but overall situation अगर मैं इसकी भी बोलू बिल्कुल आप register में जाए लिखिए 288 authorized representative refer notes page number dash यो भी आपका page number होगा उतना डाल दीजा matter over done now that's it चलिए sir 285 हमारा बचा है यहां तक हमने complete किया so आज हमने क्या-क्या पढ़ा हम लोग वो देख लेते हैं सबसे पहले जब हम आए हमने section के अंदर में चालू किया sir 142.2a, 142.a और साथ-साथ में हमने notice related 282 की series को complete कर दिया अब break के बाद आएंगे break के बाद आने के बाद हम लोग चालू करेंगे actual assessment 143.2, 143.3 चालू किया जाएगा सो सी यू आफ्टर दे ब्रेक करते हैं क्या बिटा अब हमारे original के assessment के section चुरू होते हैं यहां तक के जो हम लोग ने किया है वो एक बार हम लोग फटा फट देख लेते हैं the first assessi will file the self assessment tax then file return of income return of income will go to what correct summary assessment summary assessment के बाद the AO will decide whether he wants to do the assessment or he don't want to do the assessment if he wish to do the assessment then he will call the information or require some assessi to file the return of income under 14211 or 14212 as the case may be then whenever the information is received he will check and verify whether the information is understoodable or not whether he could understand it or not if he could not understand it he will use two of the power 1422A दुबारा से audit करवा के आ या फिर कहीं valuation related issue होगा तो वह सिप valuation करवाएगा 142A के अंदर में इसके बाद या तो अब वो regular assessment करेगा या तो वो best judgment assessment करेगा आप assessment का चार्ट देख चुके होगे otherwise it will be a show cause notice under 144 then we have seen the relevant section कि notice कैसे बेजा जाता है notice भीजने में अगर थोड़ी बहुत गडबर होगे omission हो गया error हो गया तो क्या होगा right notice के बाद जब hearing आती है तो hearing में आपको ही जाना होता है या कोई representative assisi भी आ सकता है so on and so forth तो हमने 282 से लेकर के आगे की पूरी सीरीज देखी sections की जो इन chapter से क्या थी related थी अब हम आते है actual assessment के उपर that is 143 subsection 3 सबसे पहले बात करते है regular assessment और scrutiny assessment की ठीक है जब आप regular assessment and scrutiny assessment पढ़ रहे होंगे आपको दो sections के ओपर ध्यान देना होगा एक 143 subsection 2 which talks about notice and then 143 subsection 3 so what is the real sense of understanding is first you understand notice and its compliance and then you could understand the actual assessment what it is carried out exam point of view आपके लिए जादा important है 143 subsection 2 143 3 इतना important नहीं है right exam point of view से 143 subsection 2 जादा important है क्योंकि उसमें notice से related issues होते है right कुछ बात है start करते है 143 subsection 2 आप सबको page number 10 के उपर आना है 143 subsection 2 अब अगर आप section देखेंगे तो सबसे पहले यहां पर लिखा है यह notice भेजेगा कौन और भेजेगा कब अगर return भरा है तो ही 143 2 आ सकता है otherwise नहीं that means it simply is the first interpretation the moment you will read the bear act it says that when a return is filed under 139 or 142 which simply denotes if return is filed the only assessment you could made is 143 subsection 3 and if not complied with this notice 144 no doubt but the first primary assessment you will do is regular assessment if the return is filed so अगर return ही नहीं भरा होगा क्या 143 subsection 2 आ सकता है answer is no अगर return नहीं भरा होगा तो 143 2 आ नहीं सकता दूसरी चीज़ सर बताईए अगर हमने ये notice ही नहीं भेजी तो क्या assessment void हो जाएगा हाँ भाई अगर आपने notice ही नहीं भेजी invitation ही नहीं दिया और आपने direct काम कर दिया तो फिर आप इसके regular assessment कैसे कहेंगे so notice नहीं दिया तो पुरा assessment क्या हो जाएगा वाइड हो जाएगा तो दूसरी चीज़ हमने क्या से कि 143 3 अगर करना है regular assessment अगर करना है तो 143 2 का notice देना जरूरी है notice नहीं दिया या notice timely नहीं दिया वापस से सुनियागा notice नहीं दिया यह notice timely नहीं दिया दोनों भी cases में आपका क्या हो जाएगा assessment wide ab initio हो जाएगा कैसा हो जाएगा wide ab initio हो जाएगा ठीक है सर सर मुझे एक बात बताइगे यह notice भेजता कौन है तीसरी चीज रिटन भरा पहली हो सकता है राइट दूसरा हम लोगों ने बात करी दूसरे चीज की रिटन अगर नहीं भेजा तो पूरा assessment wide ab initio हो जाएगा तीसरा यह notice भेजेगा कौन हुई इस अथॉरिटी विल सेंड नोटेस अब इसके अंदर में कुछ सालों कंप्यूटर एड़ेट स्क्रूटिनी सॉफ्टवेर के थूरू नोटेस ऑनलाइन जनरेट चुरू होना चालू हो गई तो जब यह ऑनलाइन जनरेट होना शुरू हो गई तो ऐसा हुआ कि इसके आगे ऐओ के आगे एक और वर्ड आड करना पड़ा प्रिस्क्राइब अथारटी तो 143 टू कॉन बिजता है एओ भी भेज सकता है या प्रिस्क्राइब अथारटी भी बिज सकती है यह MCQ बोल करके आ सकता है, याद रखेगा, notice कौन बेजएगा 1432 की, या तो AO बेजएगा, या फिर आपका prescribed authority बेजएगा, ये prescribed authority कौन है, as of now CASS, but law लिखते वक्त हमें हमेशा prescribed authority देना है, तो पहली चीज, notice नहीं बेजा, तो ये void हो जाएगा, दूसरी चीज, notice AO बेज सकता है, prescribed authority नहीं बेज सकता है, तीसरी चीज, return भरा, तो ही, ये notice आ सकता, return नहीं भरा, तो ये notice आ सकता, नहीं, बहुत बढ़ी असर, तो चौत ही चीज, sir ये notice देंगे कब तक, ये notice कब तक दिया जाएगा, ये notice दिया जाता है, six month from the end of financial year, in which return is filed, ज्यानते सुनिएगा word, और आपको ये time limit contradictory लगनी ही चाहिए 143.1 के साथ, मैं पहली बता रहा हूँ, 143.1 के साथ ये contradictory लगनी ही चाहिए, क्योंकि 143.1, summary assessment क्या time limit दे रहा था बेटा आपको, वो time limit दे रहा था, one year from the end of financial year, in which return is filed, जबकि 143, subsection 3, maximum time किता देता है, notice भेजने का, notice भेजने का maximum time limit कितना है, six month from the end of the month, in which return is filed, जब भी return filed हुआ होगा, उस financial year से six month, तो अब मैं आपको इसका process बताता हूँ, क्योंकि आपको ये contradictory लगेगा, कि intimation का भेजने का time limit जादा रखा गया है, जबकि notice भेजने का time limit कम रखा गया है, बिल्कुल सही जवाब, क्योंकि ये जो मैंने आपको पहले भी बताया था, intimation का जो भेजने का time limit होता है, intimation का ये maximum time है one year, हाला कि जो return होते हैं, आज का अगर current स्तिती देखा जाए, तो max to max दो मैंने के अंदर में process हो जाता है, max to max, और यो clear cut assessment की guidelines निकाल देता है, और जैसे ही, मान लीजे कोई return process हो गया, और उसके सामने जिस necessity को क्या क करना है, उसको assessment करना है, उसकी detail अगर आज आती है, तो उसके लिए tension वाली कोई बाती नहीं होती है, उसके लिए tension वाली कोई बाती नहीं होती है, क्यों 1432 क्या कर देता है, issue कर देता है, so 1432 को issue करने का time limit कितना है, six month from the end of the month in which, in which notice, sorry, return is filed, अभी six month है, इसमें word law में लिखा हुआ कि notice within six month हुए, receive beyond six month हुई, तो क्या assessment invalid, बिल्कुल हा, invalid, क्योंकि हमने क्या बूला, notice 6 महने के अंदर issue भी हो जाना चीए, receive भी हो जाना चीए, क्योंकि जब आप 1432 के words पढ़ेंगे, तो महां पे actually लिखावा है, served word लिखावा है, rather than issued, served word लिखावा है, that notice must be served within six month from the end of the financial year in which return is filed, तो हां, अगर मैं ये बोलूँ कि ये थोड़ा सा आपको ऐसा लगे, contradictory 1431 के साथ, तो मैं भी कहूंगा, हां ये contradictory है, क्योंकि इसका time limit जादा होना चीए था, but still practically देखा जाए, तो ये बहुत speed में हो जाता है, जहां पर assessment होने वाली होती है, वहां पे एकाम easy हो जा साल के लिए वेजी जा सकती है, और क्या इससे कोई information मंगाई जा सकती है, answer is yes, 1432 जो आता है, इसके साथ साथ जनरली एक questionnaire आता है, जब आप office में देखेंगे, ये notice अगर आपने किसी client का देखा होगा, तो 1432 के साथ साथ एक questionnaire आता है, जितनी भी audit queries AO ने निकाल करके रखिए ये वो question है राता है, ये notice आप से कहता क्या है, ये notice आपको किसी particular दिन, किसी particular समय पे AO के सामने present होने बोलता है, so 1432 का notice करता क्या है, 1432 का notice किसी particular दिन पे आपको AO के office में सामने जाके present होने का invitation देता है, तो अगर आप से कोई रात में उठा के पूछे 1432 क्या करता है, आपन नहीं तली हमने पढ़ा था कि कोई representative authority भी क्या कर सकता है इसको consider कर सकता है चलिए आईए थोड़ा सा आगे बढ़ते हैं तो कुछ चीजे और ज्यादा clear हो जाएगी मैं bear act पढ़ रहा हूं page number 10 के उपर where return has been furnished word यहां से चालो हो रहा है where return is furnished यहने एक बात तो बड़ी clear होगी मालिक if return is not furnished if ROI not furnished लिखा है लिखने की ज़रोत नहीं है नहीं तो आप बुलोगे सार इधर book में जगा है नीदी नीचे लिखा है don't worry if ROI is not furnished 143 to not possible नीचे लिखाय बड़ी टेंचन मतले right so where return has been furnished under 139 139 139 की पूरी series or in response to notice under 142 1 the AO or prescribed income tax authority now what is the prescribed income tax authority CASS right now right so CASS is now the prescribed income tax authority in this particular case so where the return has been furnished under 139 1 or in response to 142 1 the AO or prescribed income tax authority as the case may be consider it necessary or expedient to do so ensure that the assessee has not understated the income overstated the loss that is excessive loss or underpaid the tax objective क्या होते है इस assessment के 143 का assessment का objective बड़ा क्लियर होता है इसाब यह देखना कि assessee has not understated the income कही income उसने understate तो नहीं की है overstated the loss कहीं loss जान मुझ करके बढ़ाया तो नहीं क्या है ज्यादा expenses book करके underpaid the tax यह तीन वर्ड को याद रखना है बिलकुल और 143 के उपर आपको बहुत सारे question मिलेंगे तो आपको यह वर्ड बिलकुल याद रखने है he has not understated the income overstated the loss underpaid the tax under over under तीन वर्ड understated the income overstated the loss underpaid the tax कहीं यह तो नहीं किया है इस objective से आप 1432 चालू करते हो so assessi has not understated the income computed excessive loss or has underpaid the tax in any manner shall serve यह वर्ड क्या लिखा है serve issue की बात नहीं करना है वो आपको उन्हें serve करना होगा receive हो जाना चाहिए shall serve on the assessi a notice requiring him notice कहती क्या है a notice requiring him on a date to be specified therein notice में date लिखे होगी कि आपको कब जाना है either to attend in person either to attend the office of AO or to produce or cost to produce before AO any evidence जहां जा सुनिएगा यहां पर वही बात प्रूव हो जाती है क्या 1432 के तहद भी information मंगाई जा सकती है क्या हां साब information मंगाई जा सकती है यह overpower करता है 14212 को 14212 के अंदर में सिर्फ और सिर्फ तीन साल के information मंगाई जा सकती है लेकिन 1432 के अंदर में कितने भी number of years की information मंगाई जा सकती है कल हम लोग ने अगर आपको याद होगा तो थोड़े दिन पहली हम लोग ने इस बात को भी discuss किया था on which the assessee may rely in support to return provided that no notice under this section shall be served on the assessee after expiry of six month from the end of the financial year in which return is furnished तो भी यह notice क्या हो जी serve नहीं होगी after six month और अगर serve हुई तो क्या हो जाएगा वो हो जाएगा void ab initio प्रभू ठीक है अगर simplified analysis में देखे इसी चीज़ को simple तरीके में where return is filed under 139 और 142 1 the AO or prescribed income tax authority not below ITO has been authorized by CBTT shall serve a notice notice shall be served within six month from the end of financial year in which return is made यह काम की चीज़ जो मैं आपको बोल रहा था notice is mandatory if notice is not served or timely served scrutiny is illegal तो notice ही अगर नहीं दी या notice आपने timely नहीं दी तो पूरा issue ही क्या हो जाएगा illegal notice is required to be served and not just issued आपको क्या करना है serve करना है सिर्फ issue करने की ज़रत नहीं है आपको यहां पे serve करना होगा if assessi fail filed a revised return after serving of notice then fresh notice shall be served यह बहुत काम की चीज़ है यह understand कीज़ेगा मान लीज़े assessing officer ने क्या किया notice issue कर दी 1432 की एकदम speed के अंदर में और assessi का revised return का time limit खतम नहीं हुआ है then revised return will step in the shoes of original return फिर उस case में यहों को fresh notice देना होगा हाला कि मैं आपको बता दू generally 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 revise return time खतम होने के बाद ही यह क्या करते हैं आपको notice देते हैं एकदम practical aspect बता रहों आपको notice shall require the assessi shall require the assessi to appear before you on specified date along with such document as may be prescribed notice under 1432 can be issued even with intimation under 1431 is issued जैसे कि मैंने कहा बहुत सी बार अगर उसको assessment करना होता है तो 1431 के साथ 1432 भी attach करके देता उसको कि यह यह ले तेरा processing हुआ है और यह तेरा notice भी है notice under 1421 and 1432 can be issued simultaneously यह can be issued छोड़ो हर बार ऐसा ही होता है 14212 यह 14211 के साथ आपको 1432 का notice एक साथ है information और assessment का तो इसमें भी कोई problem नहीं है अगर आपने इस notice का compliance नहीं किया आपको best judgment assessment हो सकती है further एक बात तो मैंने आपको penalty याद रखने ही बोला था कि यह बेज़ेगा या तो prescribed income tax authority बेज़ेगा within six months सर्व हो जानी चाहिए क्या हो जानी चाहिए सर्व हो जानी चाहिए बहुत बड़ी है सर यह था notice notice अगर नहीं दिया तो illegal हो जाएगा illegal मतलब क्या हो जाएगा वो wide ab initio हो जाएगा ठीक है सर सर बेर act में भी इतना ही है मैं तो आपको पहले भूबल चुका है आप मेरी बुक को बाजू रखें बेर act को बाजू रखें एक ही चीज है क्योंकि पूरा का पूरा बुक ही बेर act है और मैं ऐसे ही नहीं बोल रहा हूं कि आपको सिफ सिप सिए final pass करने के लिए बूक रखन तो सर यह हुआ आपका नोटिस अब आते हैं असेस्मेंट के उपर 143 क्या होगा assessment मतलब मैं आपको समझाता हूं सर होता क्या है जिस दिन पर्टिक्लर दिन पर आपको बूलाया जाता है प्रैक्टिकल आसपेट्स समझीए जिस दिन आपको बूलाया साथ साथ में 143 टूके तो वह कुछ information मंगाया होता है तो उसने बिल्कुल टाइम अलोकेट करके रखा होता है आप लोगों के लिए भी वह क्या करता है आपको पूछता है कि भिया उसकी जो notes and sheets होती है उसमें से एक-एक point निकालता है और आपके सामने रखते जाता है और आपको उसके उपर explanation मंगता है आप इसके उपर explanation बहुत अच्छे से दे पाते हो क्योंकि जब आपको notice मिला होता है उसके अंदर में उसके कुछ questions होते ही होते हैं तो ऐसे cases के अंदर में आपके पास जवाब ready होते है कलाइन से पूछ के जाते हो इस चीज का जवाब क्या रहेगा और यह जवाब आप क्या कर देते हो समझ महारी बत तो आप क्या कर देते हो यह ढट से क्या होता है क्या क्या सती ही نہیں होता होता मॉलटिपल ही इरिंग के लिए आपको नोटेस नहीं दी जाती बस वो लदेट के लिड़ाते है और लिख दीकर अब जैसा भी जतनी फिर्ट यहा लेंक तर भी नहीं कर तो जहां वो अग्रि नहीं करता हूँ आपको बोल देता है कि मेरे आपका इक्स्प्लेनेशन नहीं समझमे आया और इसका ऐडीशन कर hours यह जो वर्ड है यह आपको असेस्मंट में सुनने मिलेगा मैं अडीशन कर रहू हो तो ओंतर है कि वह आपकी कई बार बच्चों के मन में एक डाउट आता है और as a tax teacher ये मुझे बताना बहुत जरूरी भी है मुझे लगता है क्योंकि मैं सिर्फ और सिर्फ आपको ये नो थेरी नहीं देना चाहता है तो सर आपके मन का जो सवाल है सर वाँ पर ब्राइब दिया जाता है क्या बिल्कुल ये बच्चा मुझे हर बार बैच में पूछता है और मैं इसका जवाब बहुत इमानदारी से देता हूं सर ब्राइब देना होता है क्या देखिए हर officer वैसा नहीं होता ये सबसे पहली बात समझ लिए और recent times के अंदर में मैं कहूं ये बहुत ज्यादा मुश्किल है बट फिर भी क्या देते हैं क्या हां जी सर बिल्कुल होता है सच्चाई है ये और इसके कई तरीके भी हैं इसके कई तरीके हैं सर क्या कैश दी जाती है बिल्कुल नहीं वह गए जमाने जब से फिर वह MMS वाले scan चालू हुए त को मैं आपके साथ चेर करता हूँ सर पहला क्या होता है एक कैश का तरीका तो होता ही है ये off the record होता है कैसे किया जाता है कुछ चीजे मुझे आपको सिकाना जरूरी है कुछ नहीं आप उसको समझाते हो सर प्लीज कर दीजे ये वह ये वह अब उनके offices में भी कैमरे होते हैं what they will do they will mark amount on the calculator calculator को ऐसे घुमा दिया जाता है आपके तरफ बिल्कुल सही वह क्या करेंगे एक ऐसा इस तरीके का एक amount लिएंगे और आपको सिर्फ हां या ना बोलना होता है या फिर जो भी negotiation होता है आप उसको एक करके दूसरा amount डाल देते हो होता है ये ऐसा दूसरा क्या हो कि वह आपको कोई तो particular demand रख लेते और ये off records होता है पूरा का पूरा कि आपके सामने कोई demand रख दिया जाता है कि सरो सर चाय पीके आते हैं चाय पीने जाते हैं तब जाके एक demand आ जाती है कि मैं को यह चाहिए तो आज तो इतना easy हो गया कि अगर उनकी कोई demand है तो आप क्य टो लेट से 70,000 रूपीज अब यह कैसे होता है मैं आपको बता हूं 70,000 रूपीज का fridge assessi के नाम से लिया जाता है उसका gst credit होता है business asset बता दिया जाता है gst credit if any मिलता है उसको प्लस income tax में वो business expenditure हो जाता है लेकिन Amazon से उसकी delivery delivery डायरेक्ट उसके sister के यहां करवाई जाती है ब आपका business asset दिखता है business asset का depreciation भी आप ले लो ना वो कुछ बोलेगा ना आप कुछ बोलोगे दोनों का matter settle हो गया इस तरीके से भी होता है मैं आपको बताता हूं मेरा कुछ experience मुंबई के अंदर में थे एक assessment का case था मुंबई के अंदर में गय थे एक assessment के case के लिए मालिक तो कुछ issue था उस case के अंदर में and somehow the amount agreed to be let's say 120,000 ऐसा कुछ agree हुआ प्लस एक laptop उनके बच्ची के लिए apple का laptop उनकी बच्ची यहां पर पढ रही थी एक engineering college के अंदर में सो मुंबई था मैं भी बड़ा excited था कि चलो जाने मिलेगा वहां गए एक amount fix हुई और you know 50,000 का एक amount था जो हम लोग को provide करना था लेकिन वह वहां नहीं देना था उन्हें एक address दिया हम उस address के उपर गया that address was a kirana shop बरे बरे किराना शॉप मैं वहां पर जाके खड़ा हो गया तो उनने कास्टमर ने प्टाया कास्टमर ने प्टाने के बाद वह बूले बुलिए हमने बुला कि सर यह यह यहां से आये हैं उसने डायरी निकाला छोटी से डायरी एक तो हमने बाकाइद रायरी आई पेकट दिए उनको एक लिफाफ़ा दे अपर और लिफाफ़े के बदले में उनने निकाल करके हमको एक चॉक्लेट दे अब मेंको यह लगा कि यार चॉक्लेट दे रहा है तो शायद मैंने इसको पैसे दिये खुश हो करके मैं को और देनी है 50 पैसे की चोकलेट का मीनिंग वहां पे था 50,000 रुपए रिसीवड हुए हैं और यह टोकन था जो हमको वहां देना था कि हाँ अमाउंट रिसीव हो चुकी है मतलब आप सोचो अगर अमाउंट 5,000,000 रुपए होती है उससे उपर होता तो कौन सी चोकलेट मिलती वह बोलता है यह चोकलेट का पैसा आपको देना पड़ेगा 50 पैसे मैंने एक रुपए दिया दो एक और चोकलेट ले लिया फिर एक चोकलेट ले जाकर के उसको दिया कि इस तरीके से टोकन अमाउंट हो चुकी है आज बहुत सारी चीज़े होते हैं कई बार सोडस को आउचर मांगे जाते हैं सब्सक्राइट अब इसा बहुत ज़्यादा हो चुका है बस ऐसा है कि अब बहुत सारे मस्हां आ चुके है फिर किसी का पैटियम नंब्र मिलता उसक बहुत सारी चीजी है अब मेकानेजम बहुत बढ़ल गए पहले से पैसा था था हुआ पIESसे अपाँ पैसे बहुत बहुत बात बात हो तो पहले बार बात होता है कि जा भूर मैं आгवे Subscribe रहा हूं तो फिर उनके तरफ से आता है कस्टम ड्यूटी से बॉटल उठा करके लिए कि आना यह वाली बॉटल का नाम लिख करके दे देते हैं यू देखिए क्या है यह दोनों के बीच का वन-to-one relationship यह बात आपको हमेशा याद रखने पड़ेगी दोनों की बीच का वन-to- आपको यह नहीं मैं आपको कोई हसीन अपने नहीं दिखाऊंगा कि यह देख इतना अच्छा होता है इंकम टैक्स डॉपाटमेंट डीप डाउन वी ओल नो कि यह सारी चीज़े हैं हां ऐसा है कि सिस्टम हर बार ट्राय करता है इसको कर बब करने का और एक और एक और आपको तो हां करप्शन है बिल्कुल है सर पट यह एथिकल है क्या मैंने आपके पहले ही कहा एथिक्स वेरी व्यूटिफुल वर्डीन बुक्स बुक्स के अंदर वह बहुत अच्छा वर्ड है सर प्रैक्टिकल लाइफ में वह अपलाई करना थोड़ असा मुश्किल है य इससे वह साटिसफाइड नहीं वह आपकी इंकम में क्या कर देगा एडिशन कर देगा आपका टोटल इंकम टैक्स या अमाउंट रिफंड निकालेगा स्टॉप मेरी इस बात को ध्यान से सुने वह आपका टोटल टैक्स या अमाउंट रिफंड निकालेगा टोटल टैक्स रिफंड नहीं दिया जा सकता रिफंड अगर आना होगा तो सिर्फ यहीं आ सकता है बचे वे तीन assessment के अंदर में रिफंड नहीं आ सकता टेंचन मतलो सब लिखा है मैं सिब आपको बता रहा हूं बरे बरे तो वह आपकी total income compute करेगा total tax compute करेगा और amount refund if any वह आपको provide कर देगा 14 133 के अंदर में यह है पहला clause 143 का दूसरा एक और power दिया गया है 143 के अंदर में वह power क्या है उस बारे में भी discuss कर लेते हैं द्यान से सुनिए आपको याद है 1394C सारे you know c various institution university colleges जिसको various section under section 10 के exemption दिये है हां तो होता यह है जब भी किसी authority body institution college इनको कोई exemption दिया जाता है income tax के that exemption is subject to certain condition while doing the assessment it is also the responsibility of assessing officer to check whether those conditions on which exemption is given is satisfied or not suppose is exemption is if the condition for exemption is satisfied he will do nothing however if he during the assessment come across some of the condition on which exemption is given is not satisfied what AO will do whether AO will do will take up the exemption answer is no it is the duty under this section he will communicate the appropriate authority that is central government and require them or ask them to withdraw such exemption याने अगर यो को ऐसा लगता है कि जिन conditions के basis पर क्या दी गया है exemption दिया गया है वो conditions अगर satisfy नहीं हो रही है तो यह recommend करेगा central government को कि आप क्या करें वो exemption withdraw कर लें central government फिर इसके उपर analysis करती है एक officer लाया जाता है officer analyze करता है और अगर उसको लगता है कि हाँ जो AO का analysis है यह बिल्कुल बरबर है तब जाके central government एक notification निकालती है इंदो official gadget और जो exemption उस institute को दिया वा है उसको क्या कर दिया जाता है हटा दिया पावर ऐसे जो भी institution है section 10 के अंदर बोलो 11 12 35 के अंदर में बोलो इनका check करना कि condition satisfy हुई या नहीं अगर condition satisfy नहीं हुई क्या यह exemption withdraw करेंगे यह सिफ recommend करेंगे कि आप क्या कर दीजे यह exemption को withdraw कर दीजे यह exemption हटा दीजे और फिर क्या होता है यह exemption withdraw किया जा सकता है पर इसके लिए क्या निकलेगा notification निकलेगा in the official gadget तो यह दो चीज़े टेक्निकली 143 के अंदर में होती है अच्छा जी सर जैसा कि आपने कहा था every powers comes with a limitation तो क्या assessment करने का भी कोई time limit है मतलब assessment कितने दिनों में हो जानी चाहिए या max यह कब अब तक के खतम हो जाना चाहिए यह यह लिखा है सर कहा लिखा है लिखा है section 153 के अंदर में 153 1 to be more precise 153 सब section 1 आपको बताता है maximum time limit maximum time limit जब यह assessment complete हो जाना चाहिए 143 का तो वो भी हम लोग देखेंगे बट आप जब भी पढ़े 143 to 143 3 और 153 1 तीनों एक साथ पढ़े मज़ा आएगा आपको एकदम ऐसा असरलता से पूरा section जाएगा आईए सर समझते हैं on the day specified in notice याद है notice के अंदर में daily का था आपको किस दिन आना है कहा पहुचना है और as soon as after may be ये word को ध्यान से थे और as soon afterwards as may be इसका मतलब क्या होता है अगर आपको कोई अजन्मेंट मिला होगा तो वो after hearing such evidence as the assessi may produce and such other evidence AO may require on special point and after taking into account all relevant material which has gathered the AO shell by order in writing make assessment of total income or loss of the assessi determine the sum payable or refund इसी के निच्चे लिखिए under section 144, 147, 153A refund can't be given याने refund अगर देना भी है तो सिर्फ और सिर्फ इसी section के अंदर में दिया जा सकता है कोई और section में नहीं दिया जा सकता तो AO क्या करेगा एक total income या loss compute करेगा payable या refund निकालेगा जबकि आप 144, 147, 153 में जाओगे वहाँ से payable word दिखेगा refund word नहीं दिखेगा और every word has its own meaning दादा of any amount due to him on the basis of such assessment, provided in case of research association under 1021, news agency, association institution, institution, fund or institution given in section 1023C which requires to furnish return under 139.4C, no order making assessment of total income or loss of such university, institution, educational institution, hospital shall be made by AO without giving effect to section 10, unless the AO has intimated central government or prescribed authority the contravention in particular section of section 10 by such institution, association, agency or other institution or hospital as the case may be, where in his view such contravention has taken place, क्या कह रहा है यह, यह पार्ट कह रहा है आपका कि सर कोई भी institution का, क्या किया जाएगा, assessment किया जाएगा, और जब assessment करते रहेंगे तो उनको section 10 का exemption दिया जाएगा, लेकिन उस exemption देने से पहले उसे यह चेक करना होगा, कि जिन conditions पे उसे क्या दिया गया हो, exemption दिया गया हो, क्या वो condition satisfy हो रही है, या वो condition satisfy नहीं हो रही है, The approval granted to such research association or other association, fund or trust or institution or university or other educational institution or medical institution has been withdrawn or notification issued in respect of such agency, fund, trust, institution has been resigned. यह भी साथ में चेक करना होगा कि जो अप्रूवल था, वो अप्रूवल उनके पास है तो सरी या उनका जो अप्रूवल है वो रिसाइंड तो नहीं हो गया, विड्रॉव तो नहीं हो गया, यानि सीधा-सीधा clause क्या कहता है, clause कहता है कि जब भी section 10 के various exemption के साथ किया, उन assesses का, जिनको 139-4C में return भरना है, इनका जब भी assessment होगा, इस assessment में section 10 का benefit देने के बाद ही उनका total amount calculate किया जाएगा, लेकिन कोई भी exemption देने से पहले उसे check करना होगा, point number 1, उनने contravention तो नहीं किया है, point number 2, इनका approval कोई notification के तहट withdraw तो नहीं हुआ है, simplified analysis देखिए, section को आशान भासों में समझने का कार, section यहाँ पर कता मुता है, simplified analysis मेरा analysis है, requiring the assessee to attend his office, produce any evidence on which assessment may rely, to check that income has not understated, loss is not overstated, tax has been not underpaid, assessment is possible only if return is filed, if return is not filed, scrutiny assessment can't be made, it should be can't rather than can, it should be can't be made, if gross receipt, यह वाला word भी important है, if gross receipt of the trust, under section 1023C, is more than 20% of total receipt, A.O. shall not grant exemption, क्या है, जरद्यान से सुनिये, trust जो होता है, trust की जो business income होती है, अगर यह income 20% of total income से उपर जाती है, तो फिर trust जो है, वो eligible नहीं होता, जो exemption उसको मिलना चाहिए, ऐसे cases में, जो भी educational institute at 1023C का benefit ले रहे हैं, अगर इनकी income 20% of total receipt से उपर जाती है, business income, तो फिर A.O. exemption नहीं देगा, ऐसे cases में A.O. क्या करेगा, central government को recommend करेगा, और central government for notification पास करेगी. If A.O. is satisfied that activity of university, college, institution, referred in section 35, are not being carried out in accordance with all or any of the condition subject to which approval is given, he may recommend, he may recommend central government to withdraw the approval given under section 35, before recommending, the A.O. will have to give a reasonable opportunity of showing cause against the purpose withdrawal of the college or university, तो जो भी institution है, central government क्या direct withdraw कर देगा, नहीं, A.O. सबसे पहले opportunity of being hurt देगा, और अगर वो satisfied नहीं है, तो ही वो central government को recommend करेगा, central government एक बार खुद का भी analysis करती है, कि हाँ सच में withdraw कर देना चाहिए, क्या और विद्रा करती है, by notification in the official gadget, central government may withdraw, इस पह, M.C. क्या आता है, वो विद्राए, तो विद्राए, A.O. or central government, central government, the central government may withdraw the approval and forward a copy to the concerned institution, no exemption under section 1023C, 11, 12 by A.O. for the previous year in which income of the trust exceeds 20 percent of total receipt, whether or not approval has been cancelled, देखिए, इस पूरे section को वापस से एक बार अच्छे से understand करते हैं, तीन पार्ट में तोड़ते हैं 143 को, पहला normal income, दूसरा section 10 वाले exemption, तीसरा trust की total 20 percent वाला पार्ट, इन तीन वर्ट को हम अलग-अलग कर देते हैं, सबसे पहला 1433 क्या कहता है, 1433 कहता है कि assessi का सबसे पहले check करेंगे, that income is not understated, tax is not underpaid and losses not excessively claimed, ये तीन चीज करने के बाद, ये तीन चीज करने के बाद क्या किया जाता है, उसका final payable या refundable amount को निकाला जाता है, पेबल या refundable amount को क्या किया जाता है, निकाला जाता है, दूसरा, section 10 वाले जो भी association है, जो 1394C में return बर रहे हैं, इनका जब भी assessment होगा, section 10 का exemption देने के बाद ही इनका assessment किया जाएगा, लेकिन कोई भी exemption देने से पहले ये देखना होगा, कि उसको जो contravention है, कोई contravention तो नहीं किया, या फिर उसका approval withdraw तो नहीं हुआ, तीसरी चीज, ठीक उसी तरीके से, section 35 में जिन जिन कॉलेज उनिवर्सिटी को approval मिला है, उनका भी approval, अगर उनने condition satisfy नहीं किया होगा, तो एयो recommend करेगा central government को कि boss आप क्या कर दीजे, exemption withdraw करतीजे, further एक और बात, trust की income 20% के उपर अगर चले जाती है, तो यहाँ पर उसका withdrawal नहीं होता, पर उसको सिफ जो exemption है वो नहीं मिलता, तो अगर उसकी income 20% से उपर चले गई है, business income of any trust, association जो section 11, 12 या 10, 23C के अंदर में क्या ले रहा होगा, benefit ले रहा होगा, उसकी business income 20% of total income से ज्यादा चले गई होगी, तो एयो फिर वो exemption provide ही नहीं करेगा, direct assessment कर देगा, without providing the exemption, भले उसका approval withdraw हुआ हो, या उसका approval withdraw नहीं हुआ हो, getting it or not, फिर से सुन लीजे, normal, 10 वाले exemption and trust वाले exemption, normal के case में, income compute करेगा, loss compute करेगा, tax payable है, refund निकाल देगा, जो 1394C में return भरते हैं, उनका क्या करेगा, exemption के साथ ही calculation करेगा, लेकिन दो चीजे देखेगा, एक, contravention तो नहीं हुआ, दूसरा, उनका approval withdraw तो नहीं हुआ, तीसरा आता है, जो 10, 23C, 11 and 12, educational institute, college और university, इनके case में क्या किया जाएगा, again, same चीज़ चेक की जाएगी, कि contravention तो नहीं हुआ है, withdrawal approval तो नहीं हुआ है, एक और चीज़ चेक की जाएगी, अगर इनकी business income, total income के 20% से जादा है, let's say business income is 25 lakh, total income is 100 lakh, the business income exceed 20% of total income, ऐसे cases में उनको क्या नहीं दिया जाएगा, exemption नहीं दिया जाता, और AO without waiting कि उसका approval है या approval नहीं है, वो सीधा सीधा addition कर देगा आपकी income में, because one of those conditions is not satisfied, जिसके basis पर आपको क्या मिलता है, exemption मिलता है, same चीज़ हम लोग रिकॉल करेंगे, एक chapter आएगा, module 3 में, taxation of trust, which is one of the important topic, मैं आपको फिर से यहाँ पे लेकर क्या हूँगा, बताने के लिए कि हमने ऐसा जुडीशल अपडेट्स, शेली प्रोडक्स सुप्रीम कोट का एक केस है, ओल्ड केस बट रिलेवेंट अभी भी है, केस क्या था, हुआ ये कि A.O. ने, A.O. के पावर के उपर discussion हुआ, discussion था कि assessi का return income जो बन रहा था, that was 5 लाक रुपीज, जब A.O. ने assessment किया, तो उसको बेनिफिट, exemptions मिल रहे थे, जिसके कारण इसका जो assessment हुआ, वो return income से भी कम हुआ, let's say 4 लाक, बरे बरे, assessi ने खुदो के 5 लाक डिकलेर किया था, A.O. ने जब assessment किया, तो कुछ deduction exemption मिलने के बाद, उसकी income क्या हो गई, 4 लाक रुपे हो गई, तो एक बहुत important सवाल खड़ा हुआ, कि क्या, A.O. उतना भी consider कर सकता है, क्या, मतलब क्या, A.O. वो income consider कर सकता है, जो assessi ने खुद हुए, डिकलेर किया, उससे भी कम कर सकता है, इस बात पर सवाल खड़ा हुआ, तो जब A.O. से पूछा गया, कि भीया, बताईए, आप खुद assessi 5 लाक रुपे अपनी income बता रहें, अब आप क्यों कम कर रहें, सर देखिए, आप डबल डबल बाते करते हैं, एक तरफ आप बोलते हैं कि A.O. cannot merely as a tax gatherer, अगर कोई exemption deduction assessi को मिलना है, तो वो मिलना ही चाहिए, हमें देना ही है, और अब आप कहते हैं कि return income से कम कैसे हो सकता है, मैं इस बात को समझ न हो गया कम, अरे हाँ प्रभू, पर जब वो खुद हो के 5 लाग देने को तयार है, तो आप क्यों 4 लाग की income करना है उसकी, जब खुद बकरा फस रहा है, सर देखिए, आप कोई भी एक बात कीजे, या तो मैं merely tax gatherer हो सकता हूँ, या not merely tax gatherer हो सकता हूँ, जवाब सोच के दी इस बात को court ने consider करते हूँ, clear कर दिया कि हाँ, 143.3 के अंदर में AO अगर assessi का validly income, return income से भी कम आरी होगी assessment करने के बाद, तो ये कम income consider किया जा सकता है, so AO can assess the income lower than returned income, दूसरा है God's India versus CIT Supreme Court judgment, ये judgment तो हम already पढ़ चुके है कि letter or statement दे करके वो deduction demand करता है, लेकिन ऐसा कुछ भी च आपको properly revise return करके ही क्या करना होगा, ये देना होगा, इस पार्ट को highlight कीजे, what are the remedies available against the assessment, आप appeal कर सकते हैं, हाँ, आप rectification कर सकते हैं, हाँ, in fact आप revision भी करवा सकते हैं, हाँ, अगर आपको assessment पसंद नहीं आया, तो आपके पास तीनो रास्ते open है, और और, अपील में भी जा सक सकते हो, rectification में भी जा सकते हो, तीनो possible है, कोई problem नहीं है, no order of assessment under 143 और 144, shall be made after the expiry of, यहां आ चुका है 12 months, इसके पहले हुआ करता था 18 months, यहां पे आ चुका है 12 months, तो यहां पे अब इसको कर दीजे, 12 या अमेंड हो चुका है, no order of assessment under 143 और 144, shall be made after the expiry of 12 months, from the end of relevant assessment year, relevant assessment year जो भी है आपका, उसके end से 18 months के अंदर आपको इसका क्या करना होगा, assessment complete करना होगा, assessment पहले किता था 18, अब कितना है 12, तो जब भी आपका, जो भी relevant assessment year है, वहां से आपको 12 months के अंदर में यह पूरा assessment complete करना होगा, अपना final order निकाल देना होगा, अगर आप न assessment वालिड नहीं रहेगा, इस time limit को हम आगे चलके भी देख रहे हैं, don't worry, आईए, कुछ लिखने वाले part पे आजाते हैं, regular oblique scrutiny assessment, 143 to 143.3, यह दोनों section हम लोग एक साथ लिखेंगे, क्योंकि इसके पढ़ना ही एक साथ पढ़ता है, 143 to 143.3 देन सर, प्लीज चेक, 143.2 क्या है पिटा, notice लिखो, बिन्दास लिखो, notice before assessment, 143.3 क्या है, regular assessment, बरबर है, सब से पहले यह, where return of income is filed under section 139 or 142, A.O. or prescribe income tax authority to consider, income is not understated, loss is not overstated, and tax is not underpaid, serve a notice on assessee to attend the office or provide information to assessing officer or to provide information to the assessing officer. Notice must be served within six months from the end of financial year, in which which ROI is filed. Underline the word served. If notice is not served, oblique, not timely served. assessment is void ab initio. . Example, assessment year 2021 return of income is filed on 29-9-2020. Second example, let us say 33-2021. बताईए, notice कब तक दीन है? आप खुद डिसाइड कीजिए, बताई, six months count करने हैं, कहां से, जिस financial year end से आपका return भरा है. अब इस case में अगर देखा जाए, तो आपका financial year end हो रहा है, 31-3-2021 को यहां से कितने months जोड लीजे, six months जोड लीजे, yes or no, कितना हो जाएगा? यह हो जाएगा 30 September 2021 यहां तक के notice issue हो जाना चाहिए. दोनों भी case आप देखोगे, तो by default में आपका जो year end आ रहा है, वो financial year end आपका बनता है 30 September 2021, तो 30 September 2021 के हिसाब से अगर हम लोग देखा जाए, तो यहां आपका 30 September आने वाला है, अच्छा, if notice is received on let's say 2nd October 2021, it is void, इस date के बाद कभी भी फिर आपको मिले, तो वो क्या हो जाने वाला है, straight away void हो जाने वाला है, यही हो गया आपका example भी, मतलब ऐसा भी नहीं कि हम लोग example नहीं लेंगी, यहां पर आपका example भी कतम हो जाता है कि साथ देख लीजे, इसके बाद अगर receive हो जाता है तो फिर वो क्या हो जाएगा, void declare हो जाएगा, straight away. Is that done? आईए चलते हैं 143 subsection 3 की ओर, 143 subsection 3, क्या कहता है यह section? बड़ी simple सी बात कहता है, सर क्या ही बुलेगा विचारा? Assessing officer shall take up the regular assessment and compute amount payable और refund due to assessi, निकालेंगे जो भी amount payable आ रही होगी या refund due आ रही होगी किसको? अससी को. डेरी,त्या नाव, और रही हो motivator 95 म pessoa is रही होगी streaming अससे बद्यकापर केर है रही होगी आएगी नावाters 10, च्यावाल रही होगी Point number A, contravention of section is not made, and, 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 approval granted is not re-signed, so, jib bhi 139.4C वालों को क्या दिया जाएगा, exemption दिया जाएगा, AO के responsibility बन जाती है, कि वो यह देख ले, कि दो चीजे हुई है, एक contravention तो नहीं हुआ है section का, दूसरा जो approval था, वो withdraw नहीं हुआ है, यह दो चीजों का ध्यान उसको रखना पड़ेगा, इस case में जहाँ पर 139.4C के अंदर में क्या हो रहा है, return भरा जा रहा है, थेख एफञट तिस्रा पार्थ, वैर उनिवरसिती, चोलेज़, और इस्थिटितितिशन, ड़ प्रट्चीन घास्तिस हैं थखान ज़े प्रटचिकोंस हीतिकि उत्सेफ़ीन अश्य 005, A.O. will recommend the Central Government to withdraw the approval after O.O.B.H. opportunity of being heard . Further, no exemption fourth point, no exemption under section 1023-11 or 12 shall be provided by A.O. if income of the trust from business activity exceed 20% of total receipt of the trust. ये जो trust और section 35 वाले point है हम लोग PGBP and taxation of trust में फिर से देखने वाले हैं सर तब आपको मैं याद दिराऊंगा सर ऐसा कुछ चीज हम लोग ने याँ पर देखी थी time limit to complete the assessment under section 143-144 is given in section 153-1. bracket में लिखके रखिये 12 months from the relevant assessment year that is RE. 12 months from the relevant assessment year that is RE. इन दोनों के नीचे common arrow करके 5, Remedies against 143-3, Appeal to CIT, Appeals, Revision by CIT, Rectification, तीनों भी open है, Appeal का रास्ता भी open है, Revision का रास्ता भी open है, Rectification का रास्ता भी open है, एक और चीज़ लिखिये, इसका मतलब आपको नेक section में समझने आएगा, 143-3 does not require any reason to believe as required in section 144, 147, 153 A. 143-3 के अंदर में reason to believe नहीं लगता, यह चीज़ एक लिख के रखियेगा, कि यहाँ पे reason to believe नहीं लगने वाला है, जैसा की लगता है, 143 में तो नहीं लगता, 144 में लगता है, 147 में लगता है, 153 A के अंदर में लगता है, तो यहाँ लगने वाला है, बाकी किसी भी जगह पे लगने वाला नहीं है, इस बात को आपको याद रखना होगा, तो सर आप खुद देखे, खुद समझीए, क्या time लगता है, एक एक word provision के, एक एक word, time limit वाले के calculation हम लोग आगे देखेंगे, एक एक word के उपर हम लोग interpretation कर रहे हैं, दो section को करीब एक घंटे से पढ़ा रहा हूं मैं, 143 2, 143 3, यह दूनों section को हमने एकदम critical analysis किया, यहाँ पे चार चीजे होती है, वो चार चीजे हम लोगोंने clear cut लिख दी, प्लस इसके remedies भी यहाँ पे हम लोगोंने provide कर दी, बरबरे सर, इसी के साथ साथ आप देखेंगे कि सरम कहा तक आ गए हैं, हम लोग करीब करीब page number 285 बचा है, याद रखिएगा, करीब करीब 16 pages तक पतम कर चुके हैं, इस chapter के, जहाँ पे हम लोग कई sections के साथ साथ deal करे जा रहे हैं, आज का homework बड़ा जबरदस रहने वाला है, writing के साथ साथ आपको आज पढ़ाई भी करनी है, क्योंकि आपको कल का section तभी समझ में आए, कल जो हम पढ़ने वाले हैं, वो आपको तभी समझ म को पढ़के आएंगे, तो आपको कल के section समझ में और कल का section बड़े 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 important है साथ, बड़े important है, literally, मतलब ऐसा समझ लो, assessment का पूरा krugs आपको वहीं पर मिलने वाला है, right, अब आजाए, e-assessments के उपर, page number 17 में, मैं आप सभी को बुला रहा हूँ, e-assessment 143.3a, और इसके अंदर में, sir, हुआ है, amendment, क्या हुआ है, sir, amendment हुआ है, इसके अंदर में, तो मैं आपको वह भी बता दू, एकदम recent phenomenon है, recent phenomenon होने के साथ साथ, ये काम के भी चीज add up की गई है, e-assessments के उपर आ जाईए, सेक्षन के पहले history पे चलते हैं, दो जगा amendment मिल रहा है आपको, एक तो यहाँ amendment दिख रहा है आपको, दूसरा है date amend हुई है, ये दो section, ये दो part amend हुए है, आईए आगे बात करते हैं, सर, e-assessment, पूरी history सुनिएगा, e-assessment नाम का concept को first time पे introduce किया गया था, अरुन जेटली सर द्वारा, लेट सिर अरुन जेटली द्वारा, e-assessment concept को लाया गया था, जब इन्हेंने कहा कि हम पूरा का पूरा faceless assessment कर देंगे, आज assessment जब भी होती है, तो कैसा होता है बिटा कि आप जाते हैं, एओ को face to face मिलते हैं, अब department को खुद भी समझ रहा था, क्योंकि department को भी पता था कि इसके अंदर में, you know, bribe वाला थोड़ा सा concept होता है, कही ना कहीं, you know, कुछ breaches होते हैं, कुछ loopholes होते हैं, और कहीं ना कही किसी तरीके से, you know, bribing other system है, दूसरी साथ-साथ में हम लोग technology के through भी आगे बढ़ रहे थे, अब यी assessment लाने का एक और reason क्या था, मैं आपको बता देता हूँ, पहला था जो bribe वाला angle था, जो मैंने आपको बताया, दूसरा angle क्या था, जरह समझेगा, in a cities like Mumbai, पूने, you know, Bangal चिन्नाई, हिद्राबाद, गुवाटी, and so on and so forth, जित्ती भी बड़ी cities हैं इंडिया की, अब यहाँ पर मैं आपको बताता हूँ, problem क्या होता था, the problem is, कि यहाँ के जो officers थे, यह over occupied बैठे में, over occupied मतलब एक officer के उपर, you know, 20-20-30-30 लोग, सभी की income है, और कित्तों का assessment वो लो गाउं है, यहाँ पर जो income tax department है, यहाँ के officers technically खाली, क्योंकि आपको भी पता है, original लोग जो है, गाउं में हो और उनके पास बहुत अच्छा खासा पैसा है, कई लोग तो आप जानते होंगे, जिनके पास बहुत अच्छा खासा पैसा है, लेकिन वो income tax भी भढ़ते होंगे के लोग वहाँ पर बरफ होती है, और वहाँ पर बरफ के साथ साथ, वहाँ पर work from whom भी आपको आसानी से मिल सकता था, वहाँ के officers खाली बेटे, फिर देश के ऐसे कई चोटी चोटी जगह उसके officers क्या थे, खाली बेटे वे थे, तो ऐसे cases में इनको भी काम पर लगाने का एक दो challenges थे, एक यहां का थोड़ा सा dependency उनके ओपर shift करना, ताकि उनको जो payment मिल रहा है, उनसे भी output निकले, maximum से maximum लोगों का क्या हो जाए, assessment हो जाए, tax base जो था वो widen हो जाए, और इसके लिए एक e-assessment का concept जरूरी रही था, जहां पर jurisdiction की कोई boundaries ना हो, point 1, दूसरा, jurisdiction की कोई boundary ना लग गई, आप सामने सामने मिलेंगे ही नहीं, और आप online platform के थूरू मिलेंगे, तो बहुत reduce हो जाता था, क्या, आपके bribing का concept, यह बहुत reduce हो जाता था, और इस thought के साथ, अरुन जेटली साब ने क्या किया था, इसे prescribe किया था, over the period of time, निर्मला सीता रमन जी आई, और उन चरण के अंदर में सिफ regular assessment रखे गया, that is 143.3 रखा गया, finance act 2020 ने इसके अंदर में best judgment assessment भी cover कर लिया, मतलब अब कोई भी कहीं पे भी बैट के assessment कर सकता है, इसलिए इसे faceless assessment या jurisdictional less assessment भी कहा जाता है, जहां पे jurisdiction की कोई boundary नहीं होगी, जब e assessment होगा, तो e मतलब क्या, अब यह online हो गया, और online मतलब world में कहीं पे भी बैट के assessment कर सकते है, www.jobi, right, अब इसके लिए क्या किया गया, मैं आपको कुछ और बाते भी बताता हूँ, इसके लिए दिल्ली के अंदर एक center बनाया गया, yes, यह assessment center दिल्ली में बनाया गया, जिसका opening क्या श्री निर्मला सितरा मंजी है, और मैं आपको बता दू, till July 2020, उनका एक tweet भी था, more than 12,000 returns, where additionally जिन पर कभी assessment नहीं थी, वो यह assessment में लाके complete किया गया, यह assessment work कैसे करता है, अब मैं आपको बताता हूँ, क्या होता है, आपका process अभी जो चल रहा है, current process, till August 2020 का process मैं आपको समझा रहा हूँ, क्योंकि हो सकत इसके आगे तो development हो, तो यहां तक का process ऐसा है, क्योंकि मैंने अब तक एक ही assessment complete किया, तो मैं मेरा experience बताता हूँ, as of now, यह machinery पूरी सही नहीं है, मैं आपको एकदम सही बता रहा हूँ, यह machinery पूरी सही नहीं है, क्योंकि आप इसके rules या framework भी पढ़ोगे न, तो आपको समझ म आजाएगा, यह machinery सही machinery नहीं है, कैसे work होता है, let's say एक officer है, जिसके पास मेरा case चल रहाता है, the officer is sitting in Hyderabad, क्योंकि जो मेरा case था हूँ, हिदराबाद के एक officer के पास में था, technically हिदराबाद के पास कोई गाउं है, वहीं से यह control हो रहा था, बट है, हिदराबाद was the administrative department there, तो वह हां का बंदा क्या करेगा, आपको email के through और साथ-साथ में एक message के through आपसे कुछ details मंगवाएगा assessment करने के लिए, यह assessments के लिए आपको जो भी document या information वो मंगा रहे हैं, वो आपको PDF form में zip करके इने क्या करने पड़ती है, upload करने पड़ती है, इनके पास देनी पड़ती है, उस पारा का सारा explanation उनको लिख करके बाकाइदा, जो अब आप बोलते थे, अब आप पूरा का पूरा explanation लिखेंगे, कही न कहीं feelings होती है, कहीं eye contact होती है, कहीं चीज़े होती है, लोग समझ जाते हैं, अब ऐसे cases में वो possible नहीं हो पाता, उसको समझ में नहीं आता, फिर वो क्या करता है, अगर उसको case समझ में नहीं आ रहा होगा, तो एक ऐसा भी power है कि वो यहां के jurisdictional officer को क्या कर देता है, case transfer कर देता है, यानि बात तो फिर वही हो गई, पूने का officer मेरे को handle कर रहा है, समझ में आरी है बाद, तो ऐसी कई चीज़े होती है, अभी भी यह पूरी तरीके स assessment के थुरू होना शुरू हो चुकी है, getting it or not, यह हुआ पहला amendment, इसके लिए central government notification निकालेगा, objective बड़ा clear था, utilization of resources करना, कही ना कहीं bribing कम करना, तीसरा जो अपने transparency आनी चाहिए, कि आपने अगर return भरा है, यह सही है कि नहीं, इसमें information सही दी है कि नहीं, इस बात को clear करने के लिए भी लगेगा, so 143, 3A, e-assessment के और ध्यान देते है, central government may make a scheme, यह scheme अभी भी बन रही है, हाला कि इसके ओपर एक circular है, जो हम देखेंगे, by notification in the official gadget for the purpose of making assessment of total income or loss under 143, 3 oblique 144, यानि अब best judgment assessment भी e-assessment हो सकता है, हाला कि यह हमेशा सही वैसे भी e-assessment में मेरे साब से इसको पहल ले ला लेना चाहिए था, क्योंकि 144 मतलब असी information नहीं दे रहा है, वो सामने नहीं आ रहा है, तो बहुत अच्छा logical point था, to impart objective क्या था, greater efficiency, इनके लोग जितने ज़्यादा efficient रहेंगे, tax collection उतना अच्छे से हो जाएगा, transparency, कि boss हर officer सही काम कर रहा है, को ब्राइब में काम नह साधा wide हो गया है, और इसलिए आप देखेंगे, budget 2020 के अंदर में भी tax collection increase हुआ है, so greater efficiency, transparency, accountability, by eliminating the interface between AOA and SSE, क्योंकि यहाँ पर क्या होता था, bribe elimination वाला काम हो गया, दूसरा, optimum utilization of resources through economies of scale and functional specialization, functional specialization मतलब क्या याद होगा, तो आपको मैंने आपको chapter number 1 के अंदर में बताया था, क जो officers होते हैं, वो एक particular category के अंदर में specialized होते हैं, अब क्या किया जाएगा, जैसे, let's say, मुंबई के एक officer है, जो real estate assessment के अंदर में बहुत ज़्यादा अच्छे हैं, अब क्या किया जाएगा, कोई पूने का, अगर real estate बिगी पकड़ा गया, सिद्धा case उनको transfer किया जाएगा, कि functional specialization के basis पे आप इसका assessment करो और tax payable निकालो, इसने income tax के wings बहुत ज़्यादा फैला दिये, मैं आपको यह बता सकता हूँ, introducing a team based assessment with dynamic jurisdiction, यह team based assessment क्या है, मान लीजे, एक AO है, उसको कोई register, stock या कोई चीज़ verify करना है, अब हैदराबाद वाले, उसको कोई stock verify करना है, अब stock verification, म कैसे होगा, वो यहां के AO को क्या करेगा, notify करेगा, बुलेगा, सर, सिर्फ एक दिन का visit मार लो, इस officer क्या, यह दुकान है, यहां यहां चल जाएए, इस officer के साथ, और जाकर के बास stock clarification, ले लीजे, इस तरीके का stock clarification, या वो आपके पास आएगा, उसे sign declaration ले लीजे, तो इस त General Government for the purpose of giving the effect to the scheme, direct that any of the provision of this act relating to assessment of total income or loss, shall not apply or shall apply with such exception, modification, adoption as may be specified, provided that no direction shall be issued after 2021, इसे cut किया गया, 2022, याने, खुद उनने target रखा था, मैं आपको बताता हूँ, 2021 तक का target रखा था, कि ये assessment पूरी की पूरी तरह से लागू कर दी जाएगी, लेकिन उनको practicality समझ में आ गई थी, और कि इतने जल्दी ये काम नहीं हो सकता, इसलिए उनने खुद का time limit भी कि हम कुछ और order निकालेंगे, पूरी स्क्रीम, by 2022 हम लोग निकाल लेंगे, तो 2021 को 2022 कर दिया गया है, तो अब 2022 तक e-assessment 2022, 31 मार्च 2022 तक e-assessment को ले करके कोई भी notification circular या नई स्कीम आ सकती है, सर क्या हमने भी ready रहना है, हम तो सर मे 21, नॉम्बर 21 वाले बच्चे हैं, सर क्या हमने भी ready रहना है, इसमें कोई amendment आ सकता है, बिल्कुल आ सकता है, आपने ready रहना है, मे 21 वालो मैंने आपको अगर आपने starting lecture दिखा होगा तो पहली बता दिया, आपको आज हम लोग lecture record करके दी रहे हैं सर, इसके अंदर में कुछ भी amendment आता है, तो ये amendment मैं आपको March के second week तक के दिदूँगा, नवंबर वालो के लिए September second week तक के आपको ये lecture आ जाएगा YouTube पे, ज बिल्कूल connect हो जा कोई problem नहीं है, doubt मत पूछ, मैं हर संडे को connect करता हूँ बच्चों से, मैं आपको ये भी बता दू, हर संडे को मैं Instagram live लेता हूँ, जहां पर मैं बच्चों से connect करता हूँ, मेरे virtual बच्चों से connect करता हूँ, उनसे कुछ बाते पूछता हूँ, बाते दिल की share होती है, तो आप चाहें, तो आप मैं से संडे Instagram पर connect हो सकते हैं, दूसरी बात, टेलिग्राम के उपर आपको attach होना mandatory है, आप मुझे ये कहेंगे, कि सर प्लीज, वाट्साप पे दे दो कोई information या वाट्साप के उपर file दे दो, सर प्लीज, मैं नहीं दे पाऊंगा, आप सम कर दे, और मेरा जो group है, ये one, you know, one communication group है, मतलब इसके उपर कोई chat वैट नहीं हो सकती, इस पर मैं ही सिर्फ information upload कर सकता हूँ, या मेरे team ही information upload कर सकती है, ये बात आप यादर के, तो इस पर आप कोई time waste नहीं कर सकते, और मेरा कोई chat group नहीं है, as of now, मैं सोचूंगा इस बारे म कि उसके उपर फिर अलग-अलग class के बच्चे आ जाते हैं, और फिर अलग-अलग discussions होते हैं, और सब दुनियादारी होती है, मेरे को नहीं पसंद आता, I always believe कि knowledge is the supreme thing, उसके उपर वक होना चाहिए, तेरी मेरी excuse की, मेरे पास time नहीं है, जिसके पास भी time होगा, अपने पास time नहीं है, तेरी मेरी excuse की करने के लिए, फिर वो कोई आके अपना advertisement कर रहा है, किसी और का advertisement गुसा रहा है, fake name से, वो सब नहीं चाहिए, अपने को, right, इमनदारी से काम करना, knowledge के basis पे काम करेंगे न, sit, कोई problem नहीं है, तो sir, इसी के लिए मैं आपको बता दे रहा हूँ, doubt क्य चीजों को देख करके, analyze करके, आप तक के पहुचाने के लिए, टेलिगराम पर मिल जाएंगे, प्लस कोई amendment आता है, तो provide कर दिया चाहिएगा, so March 22 is the last date, यह बात आप याद रखे, third, every notification under 143A और B, shall as soon as B made both houses of parliament, जब भी इससे related कोई notification आएगा, वो कहते हैं कि both houses of parliament के सामने इसे रख देना, ठीक है सर, यह कोई भुदपड़ी बात नहीं है, so amendment क्या है, पहले सिर्फ regular assessment ही इसमें हो सकते थे, अब best judgment assessment भी इस assessment में हो सकते हैं, यह है पहला amendment, दूसरा amendment, अभी भी 147 physically ही होगा, 153A physically ही होगा, वो आपका jurisdictional less नहीं किया गया है, circular number 27, 2019, इसमें पूरा procedure दियाएगी, किस तरीके से क्या क्या जाएगा, proceedings की जाएगी, check करिये, in all cases other than covered in e assessment scheme 2019, notified by the board, where assessment is to be framed under 143, अब इसमें एक और ची जाएड हो जाएगी, oblique 144, during the financial year 19, such assessment shall be conducted electronically, तो अब e assessment में electronically conduct किया जाएगा, assessi are required to produce or court to produce their response, evidence to any notice, communication, show us, unless specified otherwise, through e-filing account, आपको e-filing account में, e-filing portal में जाकर के, अपने जो भी evidences है, वो upload करने पड़ते हैं, जैसे कि मैंने का, pdf या zip file आपको क्या करने पड़ती है, upload करनी पड़ती है, for assessment during 1920, e-proceeding shall not be mandatory, where the assessment is framed under 153a, 153c and 144, यहां से 144 कट कर दीजे, अब यह कट हो जाएगा, automatically क्यों क्योंकि 144 भी अब इसमें cover हो चुका है, in respect of assessment framed under 147, any relaxation from e-proceeding due to difficulty in migration of data, shall be dealt as per clause F, in set aside assessment, assessment being framed in non-PAN cases, sir, set aside assessment या non-PAN वाले जो assessment होंगे, let's say non-PAN वाले assessment, जिनको non-resident के है, उनको PAN लेने की ज़रवत नहीं पड़ती, वो वाले cases, e-assessment से as of now बाहर रखे जाएंगे, तो e-assessment किस-किस के लिए mandatory नहीं है, 153A, 153C, 147 के लिए mandatory नहीं है, set aside assessment के लिए mandatory नहीं है, set aside assessment क्या होता है, कुछ देर में आपको बता देता हूँ, assessment being framed in non-PAN cases, जहां पे जिनके पास PAN ही नहीं है, या जिने PAN लेने की ज़रत ही नहीं है, उनके e-assessment नहीं हो सकते, cases where income tax return was filed in a paper mode, अगर return ही paper mode के अंदर में file किया गया है, तो फिर e-assessment possible नहीं है, यह जो आप 1, 2, 3, 4 cases देख रहे हैं, यह वो cases यहां पे e-assessment नहीं होगा, 147, 153, A, C, e-assessment नहीं होगा, set aside assessment क्या होता है, discuss करेंगे, set aside assessment में e-assessment possible नहीं है, non-PAN cases के अंदर में e-assessment possible नहीं है, चौथा, जहां पे return ही paper mode में अंदर दिया है, नहीं possible है, in all cases at station connected through VSAT, और with limited capacity of bandwidth, यह क्या है, as specified by DGIT system, हर जगा internet सुविधा बहुत अच्छी नहीं है, और ऐसे cases में जहां पे proper bandwidth, minimum bandwidth भी available नहीं हो रहा है, तो उस case में यह VSAT की facility वहां पे नहीं है, वहां पे आपको e-assessment mandatory नहीं होगा, in cases covered in para 1 above, the jurisdictional PCIT और CIT, in extraordinary circumstances, such as complexity of the cases, administrative difficulties in conducting the assessment through e-proceeding, can permit the conduct of assessment proceeding through conventional mode, कुछ cases में अगर आपको लगता है कि इसका e-assessment नहीं होना चाहिए, और इसका normal conventional mode face-to-face होना चाहिए, तो आपको जाके PCCIT से approval लेनी पड़ेगी, PC या CIT से approval लेनी पड़ेगी, it is hereby further directed that PCIT is required to provide such relaxation only in extraordinary circumstances, यह भी बोल दिया कि PCIT जब देगा यह relaxation, तो बहुती extraordinary circumstances में यह देना है, नहीं तो देने की जुरत नहीं है, इन cases where assessment proceedings are being carried out through e-proceeding, personal hearing attendance may take place in following situation, ध्यान से सुनिए, यहाँ पर personal attendance की भी demand की जा सकती है, in cases में, where books of accounts has to be examined, क्या किया जाएगा, हैदराबाद वाला पूने वाले को details भेजेगा, आपको पूने में personally जाना है, वहाँ attend ओकर करके उसका explanation देना है, where AO invoke the provision of 131, 131 क्या है, summon, आपको अगर summon दिया होगा, तो in person आपको वहाँ पर specifically जाना ही पड़ेगा, भले यह assessment क्यों ना हो, second, where examination of witness is required, मान लिजए अगर witness का examination लगता है, यह witness का examination क्या होता है, मैं आपको बता दो, कई बार ऐसा होता है कि creditors जो होते हैं, उनको confirmation के लिए department में बुलाया जाता है, तो ऐसे cases में जब witness का यह चाहिए होता है, सपोर्ट ची होता है, तो फिर उस case में physical attendance require की जा सकती है, where a show cause notice, contemplating any adverse view is issued by AOC, and assessee request through e-filing account for personal hearing, हो सकता है कि कोई adverse view ना आजा, इस particular चीज़ के उपर, तो कई बार वहाँ पर जब आप e-portal में जाते हो, तो वहाँ पर personal hearing का specific request होता है, तो personal hearing आप click कीज़े, तब भी आपको यह दिया जा सकता है, however details pertaining to above shell also be uploaded on ITBA subsequently, what is ITBA, ITBA is the system, विच जिसके उपर आपको क्या करना पड़ता है, यह upload करना पड़ता है, हलाकि sir यह circular याद रखना है का, बिलकुल याद रखने की ज़रूरत नहीं है, सिर्फ एक बार याद रखना है, यह वाला पार्ट आपको याद रखना है, कि sir किन किन cases में e-assessment नहीं होने वाला है, बाकि इस case में एकदम logical है कि आपको क्या किया जा सकता है, conventional mode of hearing धी जा सकती है, for computing PGP, IOS method of accounting is relevant, capital gain, sorry, central government shall notify ICDS, 10 notified to be followed by all SSE, other than individual or HF who is not required to get his accounts audited, ICDS की detail दिये, again not so required, तो यह बात याद रखे, आप e-assessment किसके उपर mandatory नहीं है, सिर्फ इस part को याद रखे, इस circular के तुरू, बाकि यह नीचे वाला भी आप छोड़ दोगे तो भी चलेगा, सिर्फ यह याद रखना, और यहाँ पर जो 144 लिखा है, अब वो कट कर लीजे, क्योंकि 144 के उपर भी क्या हो सकता है, अब e-assessment हो सकता है, Is that done प्रभू? लिखना होगा, बिल्कुल लिखना होगा, सर, 143-3-A e-assessment अन्युडर्ब्सक्ट्टोर्प् स्क्डिश्यक्टर्प Sun क्याब्सफेम्ट, under section 143 oblique 144, provide for e-assessment to impart greater efficiency, transparency, accountability, eliminate interface with you, optimum utilization of resources and team based functional assessment. No direction can be given after 31-3-2022 khatam. . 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 ീن . . हुए special audit 143 टू आपका क्या है जो आपने नोटिस से कंप्लाइं नहीं किया इन चार केसे में आपका बेच जेजमेंट assessment हो जाएगा optional क्या होगा बेच जेजमेंट assessment mandatory तो था कब कब होगा मैं आपको बताता हूँ optional कब कब होगा अगर यह को ऐसा लगता है कि आपके इनकरेक्ट है तो वह डायरेक्ली भी आपका बेच जेजमेंट कर सकता है जरूरी नहीं है वह 142 टू ए देगा ही और किसी सीए का ओपीनियन ले कि यह सही है या नहीं है वह डायरेक्ली आपका बेच जेजमेंट assessment कर दालेगा बिंदास बिलकुल कर सकता है कोई प्राब्लम नहीं option है उसके उपर दूसरा accounts are incomplete incorrect अब हम बात करें incomplete अगर यह को ऐसा लगता है कि आपका accounts जो है वो incomplete है कब हुआ था मैं आपको बताता हूं मेरे एक फ्रेंड जो था टेक्निक लिए पार्टनरी बोल दीजा बस partnership नहीं रेजिस्टर नहीं है तो उसके case में उसका एक client था जो laundry services वाला था मतब पूने की one of the very good laundry services अब उसने क्या किया कपड़े तो जले ही जले सब कुछ खतम हो गया तो ऐसे cases में single entry के basis पर accounting करके दिया गया और उसके basis पर ओने क्या किया assessment किया where because accounts were not complete तो उसके basis पर best judgment assessment हो जाता है जितनी information होती है उसके basis पर तीसरा method of accounting यार ICDS असेसी ने follow नहीं किया तो यहां पे भी आपका best judgment assessment हो सकता है ICDS mandatory है all cases में सर हम ICDS पढ़ेंगे क्या बिल्कुल पढ़ेंगे और इसके constitutional validity पे भी बात करेंगे PGVP में जहां पे असेसी ने ICDS follow नहीं किया या फिर उसको ऐसा लगता है कि accounting regularly follow नहीं की गई है तो फिर क्या हो सकता है optionally वो best judgment assessment कर सकता है best judgment assessment करने का मतलब यह नहीं होता कि आप अपने मर्जी से कुछ भी income निकालने उस case में भी क्या होता है कि आपसे information collect की जाती है और information के basis पर assessment होता है बस आपकी सुनी नहीं जाएगी जब भी best judgment assessment करना होगा वो आपको सीधा सीधा एक notice देगा इस notice को हम कहेंगे show cause notice याद रखेंगे कुछ बाते point number पहला best judgment assessment में income सिर्फ बढ़ सकती है income कम नहीं हो सकती याद रखें 1433 में income कम भी हो सकती दी in fact refund भी आ सकता था पर यहाँ पे income सिर्फ और सिर्फ बढ़ेगी और refund आने का सवाल ही नहीं होता है यहाँ निकलेगा तो सिर्फ पेबल निकलेगा बढ़े बढ़े सर मान लीजे आप कह रहे थे कि information मिलेगी वह information कहां से मिलेगी अगर हमें best judgment assessment करना होगा असेसी को 142 12 का notice दिया जाता information दे पड़ सर 142 भी तो एक reason है वह information नहीं दे रहा तभी तो best judgment कर रहे हैं कोई problem नहीं है इस साल के information available नहीं है past year के तो information available होगे past year का तो income tax department क्या करता है 133 के आप sections में पढ़ेंगे आप जाएंगे उनके आंसे books of accounts लेकर क्या आएंगे और उसके basis पर assessment कर सकेंगे ये भी possible है वो भी होता है तो उनको information चाहिए तो किसी पर तरीके से निकाल सकते है इस बात को आपको समझना होगा अच्छा जी सर सर क्या 144 के बाद आपको क्या आता है जब उसने पूरा best judgment assessment कर लिया आपका tax payable निकल गया वो आपको एक order देगा tax payability का order रहेगा ये सर इस order के खिलाफ मैं कुछ कर सकता हूं क्या remedy available है क्या remedy तो वैसे भी available है ना विटा क्या appeal revision rectification आपको नहीं समझ में आरा आप higher authorities के पास जाहिए कि सर आपक आपके जो employee है या आपके जो लोग है assessing officers है इनने हमारा best judgment assessment कर दिया there was a valid reason हमने इनको क्यों प्रोवाइड नहीं किया हमारे घर पे किसी की देथ हो गए थी बच्ची की शादी थी एक्चेटरा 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 थोड़ा सा रोना गाना करना है और चीज़े शायद लाइन पर आ सकती है अच्छा जी सर एक बहुत ही जबरदस question है question सुनिया क्या 143 के बाद 144 हो सकता है यह एक सवाल है जो मैं मेरे practical experience आपसे पूछना चाहरा हूँ क्या 143 के बाद 144 possible है क्या हां यह हां पहले आपका regular assessment कर दिया उसके बाद आपका judgment assessment कर दिया possible है क्या answer is no उस particular year के लिए तो नो हां अलग-अलग year के लिए ऐसा हो सकता है कि इस साल आपका 143 किया हो next year आपसे information मंगाई नहीं दिया उस साल बैज judgment assessment कर दिया यह हो सकता है पर एक ही assessment के बाद 143 के बाद उसी साल के लिए क्या 144 हो सकता है answer is no तो सर क्या 144 के बाद 143 हो सकता है answer is no कोई एक assessment होगा आप पर या तो regular assessment होगा या तो bad judgment assessment होगा दोनों एक साथ नहीं हो सकते अच्छा तो सर bad judgment के बाद एक और bad judgment assessment हो सकता है let's say 144 एक बार किया बाद में योग और कुछ ध्यान में आया उसने आपसे 144 ओपन गया नहीं हो सकता 143 के बाद 144 पॉसिबल नहीं 144 के बाद 143 पॉसिबल नहीं 143 के बाद 143 या 144 के बाद 144 वो भी पॉसिबल नहीं सर तो फिर अगर बाद में कुछ निकल गया तो 147 रि-assessment, income escaping assessment वहाँ करेंगे यहां कुछ नहीं होने वाला या तो आप एक रहाँ पकड़ लो 143 पकड़ या 144 पकड़ लो दोने एक सात नहीं हो सकता और दोने के बाद बी और सेम इयर के लिए कुछ भी नहीं हो सकता फिर अगर कुछ होना है उस एर के लिए तो फिर 147 होग 144 नहीं होगा mandatory ध्यान से सुनिये कब-कब cases पढ़िये हैं यहां पे लिखा है fail to make a return as required under 139 fail to comply with the terms of notice under 142 fail to do the special audit under 142 2a or fail to comply with 143 2 I think I hope and I believe यह सारे section अगर मैं इनका explanation नहीं भी दूँ तो भी तुमको अब तक इनके नाम याद हो चुके होंगे और बस यही है तुमारा smart decision mandatory in-kin cases में if you fail to make the return fail to comply with the notice fail to get special audit or fail to comply with 143 2 optional कहां कहां accounts are incorrect accounts are incomplete method of accounting are not properly followed or ICDS is not followed by the assessi तो इस case में optional है A.O. after taking into account all material facts which he can gather empowered to make the assessment of total income or loss total income or loss income कम नहीं हो सकती जितनी उतनी confirm करेगा कम नहीं कर सकता है याद रखेगा to the best of his judgment determine the sum payable refund due word नहीं है ध्यान से देख रहाखते हैं एक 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 word का interpretation है यहाँ पे refund due word नहीं लिखा है payable जबकि 143 में हमने refund due word ऐसा नहीं बेच जज्जमेंट का मतलओ अपने मन से कुछ भी कर दिया अब information कहां से आएगी एक assessi से खुद डिमांड कर लो 142,12 में वो देदेगा दूसरा यह भी नहीं हो पाया तो आप past year का data उठा करके information ले लो यह भी नहीं हो पाया तो आप 133, power to call information उसके through कर लो कोई problem नहीं है summon issue कर लो 131 के अंदर में कोई problem नहीं है वहाँ से ला लो पर evidence के basis पे ही income compute होगी no order of assessment shall be made after expiry of 12 months 18 cut कीजे, यहाँ पे 12 कीजे यह amendment हो चुका यह चीज 153 में लिकी वी है क्योंकि दोनों का time limit 153, 1 में लिका है चाहे 143, 1 का हो या 144 का हो so no order of assessment shall be made after expiry of 12 months from the end of relevant assessment year from the end of relevant assessment year no refund can be issued by EO under this particular section यहाँ पे कोई refund आ सकता नहीं sir क्या practically bed judgment assessment होते है बहुत कम क्योंकि क्या होता है sir जैसी notice आता है अससी वैसी comply कर देता है तो bed judgment assessment तक की नौबत actually नहीं आती एकड़म factual position में आपको बता रहा हूँ bed judgment assessment की नौबत आती ही नहीं वहाँ तक के matter पहुचता ही नहीं बहुत कम cases bed judgment assessment के अंदर जाते हैं नहीं तो bed judgment assessment के अंदर में नहीं जाते यह एकड़म factual पॉइंट है जो मैं आपको बता रहा हूँ is that done चलिए sir यह भी हम लोगों ने आज complete कर लिया यहां तक page number 19 हम लोगों ने complete कर लिया आज के आपके कुछ homework है जो mandatory लिए आपको पढ़ने है पहला homework आपका क्या है must read आज के जितने section हुए वो सारे आपको mandatory लिए रीड करने है जैसे 142, 2A आपको रीड करना है 143, 1 रीड करना है 142, A आपको रीड करना है 143, 2 रीड करना है 143, 3 रीड करना है 144, 4 रीड करना है बाकी 280 वाले सीरीज बिल्कुल read मत करना ये section mandatory पढ़के आना pen drive, google drive जहां virtual centers जहां पे भी आप देख रहे हैं ये lecture पढ़े बिना आप आगे के lecture पे नहीं बढ़ेंगे ये मेरा serious opinion है आप सभी को बिल्कुल आगे नहीं बढ़ना जब तक के पढ़ना लो और मान लो तुरंत ही इसके बाद वापस lecture देखने वाले होंगे क्योंकि मजा आ रहा है डिटी के अंदर में तो चलो एक और lecture देख लेते हैं बिल्कुल देखो एक घंटे का break लो एक घंटे वापस पूरा bare act पढ़ने का यहां से note से और उसके बाद ही आगे करने का नहीं तो करने का नहीं मैं पहली बता रहा हूँ बरवर है आगे का समझना है तो यह जरूरी है कल के section समझने के लिए यह सारी चीज़े जरूरी है आप लोगों के लिए यह बात याद रखेगा ठीक है मालिक इसके साथ साथ यह पढ़ने के साथ साथ कुछ return homework अब मैं आपको दूँगा यह return homework भी आपको करने होंगे क्योंकि पढ़ने के बाद ही जब आप पढ़ लोगे पढ़ने के बाद इन question को आपको solve करना है question number one homework question number four homework question number seven homework question number eight homework यह चार homework मैं आपको दे रहा हूँ seven and eight, one and four यह चार homework mandatory try कीजे solve करने का और rough paper के उपर लिखिए अगर आपर सच्च में बहुत अच्छा score करना चाते एक्सम्शन score करना चाते तो लिखो गलत ज्याद होगा उसे उपर कुछ नहीं होगा पेज वेस्ट करने से ज्यादा कभी ज़ूर्ख सब्सक्रेट सब्सक्राइब लिखो का लिखो कल आके तो वैसे वी हर homework जो जो मैं आपको दिटा हूं मैं हां पर आपके साथ WhatsApp दून्सर बाय और टेक करे झाल है झाल है. झाल झाल